नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक सिंह चौहान स्वागत करता हूँ आप सबका द exam portal पे। तो कैसी चल रही है आपकी तैयारी? आप सबको सर ने बताया ही कल के वीडियो में कि कैसे कैसे तैयारी करना है BSSC की, कौन सी बुक रखना है, कैसे करना है, वो टोटल स्ट्रेटजी जो है सर ने बता रखा है। तो, तो मैं उस बारे में बात नहीं करूंगा क्योंकि आप सबको पहले ही पता है, सर ने ऑलरेडी बता रखा है। तो हम लोग मान के चलेंगे कि जो प्रीवियस ईयर हम लोग करेंगे, ठीक है, तो हम लोग 45 दिन का टारगेट ले लेते हैं। सीधा बात, नो बकवास चलेगा, ठीक है। समझ लीजिए कि द exam portal की ओर से आपको पूर्वा एक्सप्रेस खोल दिया गया है, पूर्वा एक्सप्रेस, ठीक, पूर्वा एक्सप्रेस। पूर्वा एक्सप्रेस कहने से मेरा मतलब ये था कि अभी से खुला है आज से और एग्जाम तक चलते रहेगा। फिलहाल 45 दिन 45 मैराथन का ले लीजिए, ठीक, उसमें पूरा प्रीवियस ईयर और उससे रिलेटेड जो भी है हो जाएगा सेट, और उसके बाद भी टाइम बचता है तो एग्जाम तक BSSC का सेट चलते ही रहेगा, ठीक। उससे रिलेटेड टॉपिक्स या साइंस का है तो साइंस का उसके हिसाब से टॉपिक चलेगा, मैथ्स रीजनिंग सब चलेगा। तो <clears throat> वीडियो को एंड तक एंड तक ज़रूर देखिएगा और पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना है। चलिए हम लोग ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए डायरेक्ट पॉइंट पर आते हैं, यानी क्वेश्चन पर आते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है कि केंद्रीय जल एवं विद्युत शोध केंद्र कहाँ स्थित है? केंद्रीय जल एवं विद्युत शोध केंद्र कहाँ स्थित है? ठीक है, नज़र तो आ रहा है आप लोग को, ठीक है। चलिए खड़गवासला इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसमें एक और जोड़ लीजिए आप लोग, एनडीए का मुख्यालय भी पूछता है, कहाँ है एनडीए का हेडक्वार्टर? वो भी आपका खड़गवासला में ही है, ठीक। और अगर भारत का पूछ देगा कि भारत का प्रथम जो है कब हुआ था, तो अठारह में जल एवं विद्युत शोध स्थापना कब हुआ था? अठारह में। कहाँ हुआ था? सब आप लोग पढ़े होंगे, दार्जिलिंग में ना, दार्जिलिंग में, ठीक। और सिर्फ भारत का ही नहीं, भारत एवं एशिया दोनों का है, ठीक, भारत एवं एशिया दोनों का सबसे पहला ये है अठारह सौ संतानवे दार्जिलिंग वाला, भारत एवं एशिया दोनों का है। नजर आ रहा है ना अच्छे से? हाँ ठीक, ओके। और अगर विश्व का प्रथम पूछेगा तो अमेरिका का एक है, ठीक। चलिए आगे हम लोग बढ़ जाते हैं, दूसरा क्वेश्चन पढ़िए। दूसरा क्वेश्चन है कि अठारह की क्रांति में, देखिए हम लोग पोस्टमार्टम करते चलेंगे, डेढ़ सौ क्वेश्चन है हर एक सेट में, तो पता है एवरेज टाइमिंग सब बना के, इसलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो पॉइंट ज़्यादा ज़रूरी है वही बता रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। नहीं तो डिटेल में भी चले जाते तो पूरा जल विद्युत केंद्र जय गो है इंडिया में सब लिखते। फिर दामोदर नदी घाटी उन्नीस सौ अड़तालीस में स्थापित किया गया था, पहला नदी घाटी परियोजना है, तो पूरा नदी घाटी परियोजना लिखने लगेंगे तो आप लोग को पता है। तो जब टॉपिक चलेगा तो उस टाइम आप लोग को बता दिया जाएगा, ठीक है। जब टॉपिक चलेगा तो एकदम डिटेल में। अभी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि हम लोग एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं, BSSC के एग्जाम को हम लोग टारगेट कर रहे हैं, तो इसके पॉइंट ऑफ व्यू से जो ज़रूरी है वो हम लोग जानेंगे, ठीक। दूसरा क्वेश्चन है अठारह की क्रांति में एक मित्र द्वारा धोखा मिला था। किसको एक मित्र के द्वारा धोखा मिला था, जिसको बाद में ब्रिटिश द्वारा पकड़ा गया और मार दिया गया? तो उनका नाम आप सबको पता होगा, तात्या टोपे। इनका कभी कभी मूल नाम पूछ देता है, रामचंद्र पांडुरंग। रामचंद्र पांडुरंग आप सबको पता होगा, ठीक? हैंड राइटिंग पर मत जाइएगा, बस हम बोल रहे हैं उस पर जाइएगा, ठीक? और कहाँ से लड़े थे नाना साहब के मिल के साथ ये? कानपुर से। बाकी अठारह सौ के क्रांति पर बताएँगे तो आप लोग को बताया जाएगा, 1800 मई अठारह इस दिन शुरुआत की गई थी, ठीक? सबसे ज़्यादा सिपाही मगध से थे, ये सब आपको पता होगा। कुंवर सिंह यहाँ पर दिया हुआ तो इनके बारे में जान लीजिए, जगदीशपुर से लड़े थे ये, ठीक? बेगम हजरत महल लखनऊ से मोहम्मद मौलवी अहमदुल्ला जो है आपको फैजाबाद से ऐसे ही लियाकत अली आपको इलाहाबाद से इस टाइप से आपको पूछेगा, ठीक? आगे बढ़ते हैं। ये तात्या टोपे का दोस्त, अच्छा दोस्त का नाम था जान लीजिए, बहुत जगह नहीं मिलता है, दोस्त का नाम था मान सिंह, ठीक? मान सिंह, यानी यही जो तात्या टोपे के दोस्त थे, इन्हीं के द्वारा धोखा दिया गया था, बाद में पकड़ा गया, ठीक है? <coughs> आगे चलते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन देख लीजिए, तीन नंबर क्वेश्चन कि उन्नीस सौ उनतीस में किसकी अध्यक्षता में लाहौर अधिवेशन, ठीक, ब्रिटिश शासन से पूर्व स्वतंत्रता का प्रस्ताव पारित किया गया था, तो उनका नाम है जवाहरलाल नेहरू। उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में अधिवेशन हुआ था, पूर्ण स्वराज की घोषणा की गई थी और 26 जनवरी 1930 को झंडा भी फहराया गया था स्वतंत्रता दिवस के रूप में, ठीक। और यही 26 जनवरी को आदर्श मानते हुए जब हमारा संविधान 1950 में लागू हुआ था तो 26 जनवरी 1950 को गणतंत्र दिवस के रूप में प्रयोग किया गया इसी को उपलक्ष्य में, ठीक है, क्लियर है। अब इसी से संबंधित एक मोतीलाल नेहरू से है, 1928 में नेहरू रिपोर्ट आया था, पता होगा, इन्हीं का दिया हुआ था, ठीक, ऐसे याद रखिएगा। अब आगे हम लोग बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाते हैं। चलिए अगला है क्वेश्चन, फटाफट करते जाइएगा, जिनके पास न, जो मैं तो बोलूँगा आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, और जिनके पास स्क्रीनशॉट नहीं होगा वो क्या करेंगे, <clears throat> कॉपी में लिखेंगे। कॉपी में लिखने का जिनका मन होगा कॉपी में लिखेंगे, जिनका स्क्रीनशॉट लेने का मन होगा वो स्क्रीनशॉट में लिखेंगे, ठीक। अगला क्वेश्चन पढ़िए क्या है। अगला क्वेश्चन है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व का कौन सा सिद्धांत महात्मा गांधी के दर्शन से जुड़ा हुआ है, बताइए। समाजवादी और गांधीवादी तत्व जानते हैं ना, नीति निर्देशक तत्व में है। नीति निर्देशक तत्व, ओ नीति निर्देशक तत्व कहाँ से लिया गया है भैया नीति निर्देशक तत्व? तो सबको पता है आयरलैंड से, है कि नहीं, आयरलैंड से लिया गया है, ठीक। और गांधीवादी तत्व इसमें जो है ग्राम पंचायतों की स्थापना कौन से है, चालीस में, ठीक। धन का एक समान वितरण किसमें है, उनचालीस सी में, है ना, सही बोल रहे हैं।
चलिए, ठीक, ऐसे ही कार्यपालिका को पचास में, ये वाला इक्यावन में, कार्यपालिका को न्यायपालिका से पृथककरण करना है तो आर्टिकल पचास है ना, बयालीस हो गया तो आपको पूछ देता है प्रसूति सहायता, है कि नहीं। चलिए अगला है हड़प्पा सभ्यता संबंधित है। अच्छा याद रखिएगा नीति निर्देशक तत्व जो है छत्तीस से इक्यावन में है, भाग चार, भाग चार, ठीक, क्लियर है ना। जब पढ़ाएँगे आर्टिकल तो ये नीति निर्देशक तत्व तो एक एक आर्टिकल चलते जाएँगे, इसलिए चलते जा रहे हैं इसमें, ठीक है। कोई दिक्कत है किसी को इशू तो बताइएगा। अगला है क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता संबंधित है, किससे संबंधित है भाई? ऑप्शन देख लीजिए तो राइट आंसर है, सब लोग जानते हैं कि कांस्य युग से। सही बोल रहे हैं क्या? कांस्य युग से संबंधित है। चलिए, कार्बन फोर्टीन किससे ये सब किया गया था मालूम है ना? कार्बन फोर्टीन, ठीक। पिगट ने हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को क्या बोला था? जुड़वा राजधानी। ये सब क्वेश्चन पूछता है, जब हड़प्पा सभ्यता पढ़ाएँगे तब बताएँगे। चलिए देखिए, सिंधु सभ्यता भी इसी को कहते हैं और सिंधु घाटी सभ्यता भी इसी को बोला जाता है। कोई दिक्कत है? ठीक। लौह युग कुछ नहीं होता है, लोहा नौ पाषाण युग में खोजा गया था भाई, नौ पाषाण युग में, ठीक है। ये सब पूर्वा पाषाण ये सब का बात है, ठीक। और अच्छा, हड़प्पा का खोज किसने किया था? उन्नीस सौ इक्कीस में दयाराम साहनी, उन्नीस सौ इक्कीस में दयाराम साहनी, सही है क्या? उन्नीस सौ इक्कीस में दयाराम साहनी, ठीक। अब अभी अगर पूछा कि वर्तमान में कहाँ है तो क्या बोलिएगा? वर्तमान में पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिला, सही बोल रहे हैं क्या? छः नंबर क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग, हैं। छः नंबर क्वेश्चन, चलिए आगे नंबर <coughs> क्वेश्चन नंबर छः, भारत तथा चीन के बीच सीमा बनाने वाली रेखा है, कौन सी रेखा है भाई बताइए? मैकमोहन रेखा, कब? उन्नीस सौ चौदह, है ना। डुरंड रेखा कब खींचा गया था? डुरंड रेखा बताइए। रेड क्लिफ रेखा जो है, भारत लिखा हुआ है, भारत, और यहाँ पर हम लिख देते हैं पाक, मतलब भारत और पाकिस्तान के बीच रेड क्लिफ रेखा है कि नहीं। इसको लिख देते हैं पाक और एफ ए एफ जी यानी अफगानिस्तान, ठीक। उस समय भारत और अफगानिस्तान बुलाया जाता था, ठीक है, ठीक। चलिए इसके बाद आपको पूछ देता है मैगिनेट, मैगिनेट पूछ देता है, मैनर हिम पूछता है, हैं, मैनर हिम पूछता है आपको, ओडरनिस पूछेगा। <clears throat> हड़प्पा सभ्यता हो गया था, भारत तथा चीन के बीच सीमा बनाने रेखा, मैकमोहन रेखा क्लियर करवा दिया गया था, है ना। तो अब हम लोग को देखना है, ठीक है। इसी में मान लीजिए आपको पूछेगा आपको मैग्नेट पूछ देगा, मैग्नेट रेखा, ठीक, मैनरहीम, जैसे मैनरहीम है तो मैनरहीम रूस और फिनलैंड, ठीक, रूस और फिनलैंड, ठीक, ये मैनरहीम हो गया, ठीक। मैग्नेट जर्मनी और फ्रांस, जर्मनी एवं फ्रांस, ठीक है, ठीक, ऐसे ही लिख लीजिए आप लोग। अड़तीसवीं समानांतर, सत्रह उनचासवीं समानांतर, ये सब तो आप लोग को पता होगा, यूएसए, कनाडा और उत्तरी कोरिया और दक्षिण कोरिया वाला, ठीक। तो ऐसे ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो है ये सब पूछता है, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है सातवां नंबर कि नीचे दी गई प्रमुख घटनाओं का सही तिथि क्रम क्या है। पहले हम ऊपर कर लेते हैं, उसके बाद आप लोग को दिखाते हैं, ठीक। देखिए ये तक है ना, अच्छा नौवां क्वेश्चन तक है, ठीक। पहले देख लीजिए, हो गया। अच्छा चलिए सातवां यहाँ उठा लेते हैं, नौवां, ये देख लीजिए, नीचे दी गई प्रमुख घटनाओं का सही तिथि क्रम क्या है, ठीक। आप लोग मिलाइए, ऑप्शन है, आप लोग कीजिए, फिर हम भी इधर साथ ही साथ करते हैं, देखते हैं कौन पहले करता है, ठीक है। कौन पहले करता है, मैं करता हूँ या आप लोग करते हैं, बस देखते हैं कौन पहले इसको कर लेता है क्लियर, ठीक है। ये लीजिए, आप लोग किए या नहीं किए, मैंने कर दिया, देख लीजिए। सबसे पहले क्या है, बांग्लादेश का बनना उन्नीस सौ इकहत्तर, मतलब दो नंबर वाला ले लेना है। फिर उसके बाद पोखरण वन परीक्षण उन्नीस सौ चौहत्तर, इसको स्माइलिंग बुद्धा भी बोलते हैं ना जी, इसका नाम क्या था, स्माइलिंग, ठीक है, बुद्धा, है ना। चलिए उसके बाद चार नंबर, फिर तीन नंबर, फिर एक नंबर, दो चार तीन एक, दो चार तीन एक, ठीक। सबसे पहले बांग्लादेश का बनना उन्नीस सौ इकहत्तर, इस स्वतंत्रता दिवस छब्बीस मार्च को मनाता है ये लोग। राजधानी ढाका और मुद्रा है टका, है ना, और राजधानी है ढाका, है ढाका, ठीक, और मुद्रा है टका, है ना। चलिए अभी क्या हाल ही में क्या कांड हुआ है बांग्लादेश में आप सबको तो पता ही है, हैं। फिर सिक्किम का बाईसवां राज्य जो बना उन्नीस सौ पचहत्तर में, ये हो गया। 2001 में S S S L V three launch हुआ था। ऐसा करके आपको पूछ देगा, तो ये सब नॉर्मल क्वेश्चन है। और देखिए इसीलिए बोलते हैं कि लूसेंट, अभी तक जितना क्वेश्चन हम लोग देखे हैं लगभग सारा का सारा लूसेंट का, तो इसलिए लूसेंट बोला जाता है कि ऑल एग्जाम स्पेशल है, उसको जितना बार पढ़िए कम है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। इसमें क्या था, ठीक है, एक और इसमें हम बताना चाह रहे हैं, तेरह ग्यारह और तेरह मई उन्नीस सौ अंठानवे, याद होगा आप लोग को, उन्नीस सौ अंठानवे में पोखरण परीक्षण टू, पोखरण परीक्षण टू, और उसका नाम था ऑपरेशन शक्ति, ये बताना चाह रहे थे, ऑपरेशन शक्ति, ठीक, ऑपरेशन शक्ति, बड़ा बड़ा लिख दे रहे हैं ताकि पीडीएफ पे भी अगर लिखे तो आप लोग को बचना जाए, ठीक, ऑपरेशन शक्ति सही है, ठीक है।
पसंद आ रहा है, पसंद आ रहा है, ठीक है, पसंद आ रहा है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। आठवां नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किन देशों के समूह से भूमध्य रेखा गुजरती है? Brazil, Zambia, Malaysia, Colombia, Kenya, Indonesia, Brazil, Sudan, Malaysia, है ना, वेनेजुएला, इथोपिया तथा Indonesia. Right answer Colombia, Kenya और इंडोनेशिया। और याद रखिएगा, <coughs> इससे हम शॉर्ट्स वीडियो बनाएँगे जब शॉर्ट, उसमें आपको दिखाएँगे कि निम्नलिखित में जैसे भूमध्य रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा, ठीक, इन तीनों के बीच जो कितने देश से होकर ये तीनों तीनों रेखा गुजरते हैं, सब आप लोग को बता दिया जाएगा ट्रिक के माध्यम से। जैसे इसका ट्रिक है कि काका की कमाई से सीबीआई सो गया, बस काका की कमाई से सीबीआई सो गया, भूमध्य रेखा वाला मिल गया। कर्क रेखा वाला हो जाएगा, मैं अल्जीरिया वाले मामा के साथ, है ना, इनाम लेने यूएई गया, तो ये तो आप सबको पता होगा। मकर रेखा का है कि चील और बाज नामक प्रजाति ए, आपस में सम, बहुत समान होते हैं, ठीक, इस टाइप का, ये तीनों हम बता देंगे। आगे बढ़ते हैं। अगला है, चीनी यात्री ह्वेनसांग ने भारत का भ्रमण किया था। थोड़ा सा आगे ऊपर कर देते हैं तो ध्यान से दिखेगा। क्वेश्चन नंबर नौ पर ध्यान दीजिए आप लोग। क्वेश्चन नंबर नौ, अच्छा ऑप्शन उधर है, दो ऑप्शन यहाँ है, देख लीजिए। चीनी यात्री ह्वेनसांग ने भारत का भ्रमण किया था। ऑप्शन ए अशोक के शासनकाल में, चंद्रगुप्त के मौर्य के शासनकाल में। ये तो दोनों का दोनों गलत है, ठीक, आपको भी पता है। यहाँ पर होगा, देख लीजिए, आ जाइए, ये देख लीजिए, है ना, हर्षवर्धन के शासनकाल में, यही है क्या सही आंसर, हर्षवर्धन के शासनकाल में, ठीक। तो आप लोग बताइए चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में कौन आया था, किसी को मालूम है? बिंदुसार के दिया हुआ था डायनोसियस, है ना, कब आया था ये? सात सौ उनतीस में, हर्षवर्धन के काल में। और कहाँ रहा था? हम्म, जो हम बोलेंगे वही सही नहीं हो जाएगा, ध्यान देखिएगा। कितना लोग हाँ में हाँ कर दिया होगा कि सर सात सौ उनतीस, नहीं छः सौ उनतीस, ठीक है, एडी लिखाएगा, एडी की बीसी, हर्षवर्धन काल छः सौ उनतीस एडी या बीसी बताइए, ठीक। इसके बारे में इसका जो शासन का सॉरी वेनसांग का जो यात्रा वृत्तांत है उसको क्या बोलते हैं? सी यू की, ठीक, ये सब पूछता है, सी यू की। लगभग पंद्रह वर्ष तक रहा था ये, लगभग पंद्रह वर्ष तक रहा था, ठीक। आगे बढ़ जाते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन क्या है?
संपूर्ण क्रांति का आह्वान किसने किया था? संपूर्ण क्रांति का आह्वान किसने किया था बताइए। सबको पता है, सबको पता है, जयप्रकाश नारायण के द्वारा किया गया था संपूर्ण क्रांति। ठीक है, संपूर्ण क्रांति जयप्रकाश नारायण। दिख रहा है क्लियर जी? क्लियर नजर आ रहा है ना पीडीएफ में? हाँ ठीक, ओके, ठीक है। चलिए अभी ऐसे ही सबका पूछता है, जैसे भगत सिंह के द्वारा क्या क्या दिया गया, जैसे महात्मा गांधी के द्वारा क्या क्या दिया गया था, तो नमक सत्याग्रह, भारत, ये आपको असहयोग आंदोलन है ना, सविनय अवज्ञा आंदोलन, डांडी यात्रा, ये सब शुरू किया गया था महात्मा गांधी के द्वारा। उसी प्रकार बहिष्कृत भारत, ये सब भीमराव अंबेडकर के द्वारा, वैसे जयप्रकाश नारायण का हुआ था। ठीक, संपूर्ण क्रांति। अगला बढ़ते हैं विंग्स ऑफ फायर के लेखक। विंग्स ऑफ फायर, फायर से याद रखना है, परमाणु बम छूटता है तो फायर फायर होता है, खाली आग है आग फैलता है, तो परमाणु बम किससे रिलेटेड है? एपीजे अब्दुल कलाम से। कोई दिक्कत है? वैसे ही आपको <coughs> सही है ना, दिखाई दे रहा है wings of fire, APJ Abdul Kalam दिखाई दे रहा है ढंग से। चलिए बहुत बढ़िया, ठीक। इनका अगर और ले लिया जाए तो इग्नाइटेड माइंड्स, सब उसी टाइप का रहेगा, इग्नाइटेड माइंस, माइंस विस्फोटे वाला चीज, तो इसे याद रखना है। ठीक, जैसे जवाहरलाल नेहरू का था डिस्कवरी ऑफ इंडिया, है ना, ऐसे लिख देते हैं, ठीक, उस टाइप का। ठीक, अगला बढ़िए, बारह नंबर क्वेश्चन, बारह नंबर क्वेश्चन इधर से आ जाते हैं। भाखड़ा नांगल बांध स्थित है किस पर? सतलज पर, चिनाब पर, रावी पर, गंगा नदी पर। सही है क्या? भाखड़ा नांगल बांध सतलज नदी पर। अगला है रावी नदी पर कौन सा बांध है भाई? तो र से रावी और र से रंजीत सागर, रंजीत सागर। ठीक, चिनाब नदी पर बताइए तो, अभी जल्दी में पुल भी बना है इस पर, बताइए। अब गंगा नदी पर तो <coughs> भी है बहुत सारा, बताइए। जैसे आपको पूछ देता है, इंपॉर्टेंट है उकाई परियोजना, उकाई ताप्ती नदी पर है कि नहीं? ताप्ती नदी पर उकाई परियोजना, ये सब। ठीक, आगे बढ़ते हैं। कलहन द्वारा रचित राज तरंगिणी में वर्णन है, कलहन द्वारा रचित तरंगिणी, राज तरंगिणी में वर्णन है, किसका वर्णन है भैया बताइए? इसको ऊपर ले लेते हैं थोड़ा, जहां तक लास्ट है, चलिए यहीं तक। राज तरंगिणी, अच्छा को राग होता है ना, ये गाने उने वाला याद है ना आप सबको? ठीक, तो मालूम है हम सबको कश्मीर का इतिहास कलहन द्वारा। ठीक, चलिए चंद्रगुप्त के शासन के बारे में, तो इसमें आपको <coughs> इंडिका में भी मिल जाता है, तीन चार हिस्सा ये है। कश्मीर का इतिहास कलहन द्वारा। एक पूछेगा राग तरंगनी, राग तरंगनी, ठीक, राग तरंगिणी। देखिएगा इसमें ज है, इसमें ग है, तो अगर राग तरंगिणी किसके लेखक कौन है तो वहां पर आंसर हो जाएगा, वहां पर आंसर हो जाएगा कवि लोचन। क्या हो जाएगा? कवि लोचन। यहाँ फर्क याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दरोगा मेंस में पूछ देता है, ये पूछा हुआ क्वेश्चन है। राग तरंगिणी कवि लोचन, ठीक। और राज तरंगिणी पुस्तक है, ठीक, किस वर्णन किसका है तो कश्मीर का इतिहास का, ठीक। वैसे ही राजा राम मोहन राय, अगला क्वेश्चन है, नजर आ रहा है, राजा राम मोहन राय संस्थापक थे आर्य समाज के, ब्रह्म समाज के, प्रार्थना समाज के, रामकृष्ण मिशन के, बताइए। सबको पता है ब्रह्म समाज के, ठीक। कब किए थे? अब आत्मीय सभा का भी यही किए थे ना, पंद्रह सौ कितना में, अठारह सौ पंद्रह में, ठीक। अब ब्रह्म समाज किए थे अठारह सौ अट्ठाईस में, और कॉलेज खुले थे उसका अठारह सौ पच्चीस में। क्या नाम था बताइए? आर्य समाज के संस्थापक दयानंद सरस्वती, स्वामी दयानंद सरस्वती, सबको मालूम है। प्रार्थना समाज के बताइए, आत्माराम पांडुरंग, सही बोल रहे हैं हम? बताइए। आप लोग सबका लिखा कीजिए, समझे। रामकृष्ण मिशन, स्वामी विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद, ठीक है, चारों का हो गया। आगे बढ़े, मैग्नेट रेखा, देखिए आ गया मैग्नेट रेखा, अभी हम बताए थे, आ गया ना, अभी पूछा हुआ क्वेश्चन आ गया, अभी डिटेल बताए थे पीछे वाला का, तीसरा या चौथा नंबर में जो क्वेश्चन था तो मैग्नेट मैनर हिम ओडरनिस करके बता रहे थे कि ऐसा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये सब पूछता है, और देखिए सामने आ गया अगला क्वेश्चन में, ठीक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मैग्नेट। तो मैग्नेट में हम बताए थे फ्रांस और जर्मनी, फ्रांस और जर्मनी। याद रखने का तरीका क्या है इसका? याद रखने का तरीका है कि फ्रांस और जर्मनी मैग्नेट से चिपके हुए हैं, मैग्नेट से चिपके हुए हैं, ठीक, मैग्नेट से चिपके हुए हैं। जर्मनी और पोलैंड का ओडरनिस, ओडरनिस रेखा, ठीक, ओडरनिस रेखा। और एक और है इसका ओडरनिस के साथ हिंडनबर्ग, हिंडनबर्ग, हिंडनबर्ग रेखा और ओडरनिस दोनों जर्मनी और पोलैंड का ही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यूएसए कनाडा अड़तीसवीं उनचासवीं आपको याद है, अड़तीसवीं बताया था हम। आगे बढ़ जाइए, सतलुज नदी का उद्गम है कहाँ जी? भारत में, चीन में, पाकिस्तान में या इनमें से कोई नहीं? सतलुज नदी का उद्गम बताइए, सतलुज नदी का उद्गम बताइए। आप लोग देखिए एक बात हम अच्छे से बता देना चाहते हैं कि एक एक क्वेश्चन याद रखना है, ठीक, और आपको टिक करते चलना है, वहाँ पे लिखना है कमेंट में, तब ना पढ़ने में मजा आएगा, लगेगा कि लाइव क्लास हो रहा है, और बहुत जल्दी लाइव क्लास भी हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पर चीन के तिब्बत में है, तो ऑप्शन में चीन है तो हम लोग लगा सकते हैं इसको, कोई दिक्कत है किसी को इस बात पे? कोई दिक्कत है तो बताइए, किसी को इस बात पे दिक्कत है तो बताइए। बार बार सिस्टम में आकर देखना पड़ता है जी कैसा है, आप लोग को दिखेगा कि नहीं दिखेगा, ये सब देखना पड़ता है, समझे।
ठीक, और किस परियोजना में है ये सब तो आप लोग को दिख गया था, किस परियोजना में है ये सब तो आप लोग को पता ही चल गया था, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन पढ़िए क्या है। भारतीय संविधान सभा ने, अच्छा इसका अभी हम बताए थे भाखड़ा नांगल बांध, इसलिए अभी बार बार एक ही चीज़ नहीं बता रहे हैं, भाखड़ा नांगल है ना बांध। सत्रहवां नंबर क्वेश्चन, पीडीएफ में थोड़ा सा दिक्कत होता है लेकिन फिर भी आप लोग के चलते कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग ध्यान दीजिए। सत्रहवां नंबर क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को अंगीकार किया था, कब किया था बताइए। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को अंगीकार किया था 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, सही है क्या? अब ये दिया हुआ पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, तो सबको पता है कि हमारा देश आज़ाद हुआ था, स्वतंत्र हुआ था, है ना, ठीक है। चलिए ये दोनों इम्पोर्टेंट नहीं है, आपको याद होना चाहिए कि 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा का पहला बैठक हुआ था और उसमें जो पहला बैठक में कौन अध्यक्ष थे, सबसे वृद्ध जो थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। फिर 11 नवंबर को क्या हुआ था, अस्थायी अध्यक्ष बन गए थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और 13 दिसंबर को जो है आपको जवाहरलाल नेहरू ने प्रस्ताव पेश किया था, ठीक है ना। आगे बढ़ जाते हैं। अब भारतीय राष्ट्रगान पहली बार गाया गया, कब गाया गया? भारतीय राष्ट्रगान पहली बार गाया गया तो 1911 में, कहाँ कहाँ कलकत्ता अधिवेशन में। आप लोग बता दीजिए राष्ट्रीय गीत कब गाया गया था? अठारह सौ छियानवे में। कहाँ का अधिवेशन था वो भी राष्ट्रीय गीत वाला, बताइए। चलिए ठीक, आगे बढ़ जाते हैं। <coughs> 1945 में शिमला समझौता वाला याद रखिएगा, ठीक है, उन्नीस सौ सैंतालीस तो याद है। चलिए, भारत में श्वेत क्रांति के जनक वर्गीज कुरियन, डॉक्टर वर्गीज कुरियन। और वही अगर आपको हरित क्रांति का कहेगा भारत में तो M S Swaminathan, M S Swaminathan, है ना, ठीक। हरित क्रांति में सबसे ज़्यादा जो हुआ था फायदा वो गेहूं को हुआ था, नहीं, ठीक है, खाद्य पदार्थ को ज़्यादा जरूरी था। आगे बढ़िए, अगला है बीसवां क्वेश्चन कि भारत का राष्ट्रीय फल है, बताइए। भारत का राष्ट्रीय फल है आम। इसका साइंटिफिक नेम पूछ देता है, मैंगोफेरा इंडिका, सबको पता है, लिखने का जरूरत है? लिखने का जरूरत तो है नहीं, मैंगोफेरा इंडिका, ठीक है। अब आगे बढ़ जाएं, राष्ट्रीय चिन्ह क्या है भारत का? अशोक स्तंभ है जी। भारत का राष्ट्रीय चिन्ह जो है अशोक स्तंभ है। देखिए, बिहार कर्मचारी चयन आयोग, बिहार कर्मचारी चयन आयोग BSSC सचिवालय सहायक प्रारंभिक परीक्षा ये जो हुआ था, इसी का हल प्रश्न पत्र हम लोग सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए, दुनिया का नवीनतम देश बताइए, दुनिया का नवीनतम देश दक्षिणी सूडान गणतंत्र, दक्षिणी सूडान, सही है क्या? दक्षिणी सूडान। चलिए न्यून <coughs> न्यूनतम साक्षरता वाला प्रदेश बिहार मारेंगे तो कोई दिक्कत है, स्त्री में भी पुरुष में भी ऑल इन वन ले लेंगे तब भी बिहार हो जाएगा, ठीक है। सबसे और सबसे ज़्यादा अधिकतम साक्षरता वाला केरल, ठीक। अब बिहार का अगर पूछेगा अधिकतम साक्षरता वाला तो रोहतास, है ना। अब बिहार का अगर अधिकतम लिंगानुपात वाला पूछेगा तो गोपालगंज, है ना, ठीक। ऐसे ही करते हैं और आगे बढ़ते जाएँगे। सबसे बड़ा क्षेत्रफल में कौन सा राज्य है? तो आपको राजस्थान है, ठीक। क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राजस्थान। जनसंख्या में पूछेगा तो उत्तर प्रदेश। अब बिहार का स्थान क्या है? बारह की तेरह, बताइए तो, ठीक। और आप लोग याद रखिएगा तटरेखीय वाला राज्य अगर सबसे बड़ा गुजरात है और सेकंड में आंध्र आंध्र प्रदेश, सबसे बड़ा तटरेखीय वाला राज्य, तो पहला गुजरात और दूसरा आंध्र प्रदेश। टोटल नौ गो है तटरेखा के किनारे वाला राज्य। टोटल कितने हैं? नौ गो। गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, गोवा हो गया, हाँ, केरल हो गया, कर्नाटक हो गया, तमिलनाडु हो गया, है ना, आंध्र प्रदेश हो गया, उड़ीसा हो गया और एक पश्चिम बंगाल। नौ का नाम बता दिए। चलिए आगे तेईस नंबर क्वेश्चन है, सम्राट अशोक जिसने चालीस वर्षों तक भारत में राज किया, उसकी राजधानी उस का उस समय नाम था। अच्छा ठीक है, कह रहा है कि सम्राट अशोक जिसने 40 वर्षों तक भारत में राज किया था, कितने वर्षों तक? 40 वर्षों तक। उस समय उसके राजधानी का नाम क्या था? तो नाम था पाटलिपुत्र। सही है, पाटलिपुत्र। मगध का प्रथम राजधानी, प्रथम राजधानी गिरिब्रिज, जिसको राजगीर को, तो गिरिब्रिज, गिरिब्रिज से उसका नाम पड़ गया राजगिरी, राजगिरी। अब उसका नाम है फिलहाल राजगीर, ठीक। फिर उसके बाद उदयन ले आया था आपको कहाँ? उदयन कहाँ ले आया था? पाटलिपुत्रा। फिर वैशाली कौन ले गया था आप लोग बताइए। चलिए अगला क्वेश्चन है, हम लोग चलते हैं चौबीस। ऐसा प्रथम इंजीनियरिंग स्नातक जो किसी राज्य का दो बार मुख्यमंत्री रहा हो, बताइए। ऐसा प्रथम इंजीनियरिंग स्नातक जो किसी राज्य का दो बार मुख्यमंत्री रहा हो, आप लोग को तो पता ही है, कोई दिक्कत है? क्यों? आप लोग को पता है। अब आप लोग को कमेंट में बताइए कि टोटल क्या बार अभी तक बन गए हैं माननीय नीतीश कुमार जी, टोटल कितना बार मुख्यमंत्री बने ये पूछ देता है क्वेश्चन में कि नौ बार बने कि आठ बार बने, दस बार बने, ये बताना है आप लोग को, ठीक है। बिहार का राजधानी सबको पता है Patna है। उच्च न्यायालय का स्थापना कब हुआ था बिहार का? 1916 में, है ना। बिहार का राजधानी बिहार जब बना कब था? 1912 में इसकी ठीक है, 1916 में उच्च कोर्ट का, हाई कोर्ट का हुआ स्थापना। ये सब पूछता है इसलिए लिख रहे हैं। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पहले ही बोल चुके हैं हम कि जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सही होगा, ज़रूरी है, वही आप लोग को बताएंगे, फिर आगे बढ़ते जाएंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 पर आ जाते हैं। आप लोग को बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश आसियान का सदस्य नहीं है। क्वेश्चन नंबर 25 बताइए। आप लोग टिक करते जाइएगा, एकदम लाइव टाइप का, जब वीडियो शुरू कीजिएगा <coughs> तो लाइव टाइप का पढ़ते जाना है, ठीक। तो हाल ही में कांड हुआ है देश में, मतलब कि बांग्लादेश, ठीक है। आसियान का फुल फॉर्म बताइए, बताइए आसियान का साउथ क्या होता है? Association of South East Asian Nation, सही है ना? क्या को देश है टोटल उसमें? आगे बढ़ा जाए, आप लोग को बताना है कि उसमें टोटल कितना देश है। अब है उस राज्य का नाम बताइए जहां से भारत का प्रथम राष्ट्रपति चुना गया। राजेंद्र प्रसाद, देख लीजिए, बताइए, सही है। और प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? सर्वपल्ली राधाकृष्णन, ठीक है। उनके जन्म दिवस पाँच सितंबर में क्या मनाया जाता है? शिक्षक दिवस। शिक्षक बोल रहे हैं क्या कि ज़्यादा लिखने लगेंगे तो फिर डिटेल में लिखेंगे तो एक एक का पूरा भर देंगे दस मिनट तक, उस टाइप का हम बनाएंगे, ठीक। अब अगर पूछेगा कि सबसे पहला मुख्यमंत्री किस राज्य के, तो उत्तर प्रदेश के सुचेता कृपलानी थी ना, सुचेता कृपलानी। और अगर ये आपको राज्यपाल पूछ देगा तो उत्तर प्रदेश की सरोजनी नायडू। कोई दिक्कत है? अब भारत की पहली भारतीय महिला जो कांग्रेस के अध्यक्ष बनी थी सरोजनी नायडू ही थी, 1925 में बनी थी ना जी। अधिवेशन कानपुर था, कहाँ कौन सा अधिवेशन था बताइए आप लोग, ठीक। आगे बढ़ जाएं। सबसे ज़्यादा वन वाला बाघों वाला राज्य मध्य प्रदेश, टाइगर स्टेट भी कहा जाता है इसको, टाइगर स्टेट भी कहते हैं ना, टाइगर स्टेट भी कहते हैं। आगे बढ़ जाते हैं हम लोग। आपको पता ही है इलाहाबाद से हल पश्चिम बंगाल के हल्दिया तक national water route way one है ना, वन, ठीक। आगे बढ़ जाइए, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह जी की जन्म हुआ था, वो कहाँ हुआ था? आप सबको पता है पटना में, पटना साहिब बोलते हैं इनका जो है वहाँ पटना सिटी में, इसलिए पटना में, ठीक है। अमृतसर में क्या है बताइए? अमृतसर में आपको है अभी स्वर्ण मंदिर, हरमंदिर साहब उसको बोला जाता है, स्वर्ण मंदिर को, उसको बनवाया किसने था? गुरु अर्जुन देव, पांचवें गुरु थे, लेकिन उसके बनाने के लिए ज़मीन किसने दिया था? अकबर ने दिया था इनको, तीसरे गुरु को दिया था या चौथे? रामदास को दिया था, उनकी पुत्री को, है ना। चलिए 1946 में 28 नंबर क्वेश्चन देख लीजिए। 1946 में गठित अंतरिम सरकार सरकार में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद किस विभाग के मंत्री थे? किस विभाग के मंत्री थे भाई? तो खाद्य एवं कृषि के। रक्षा मंत्री बलदेव सिंह। अंतरिम में भी, और अगर प्रथम मंत्रिमंडल स्वतंत्रता के बाद पूछेगा तब भी रक्षा मंत्री बलदेव सिंह ही थे, ठीक। अभी जाके राष्ट्रपति बन गए थे, ठीक, बलदेव सिंह ही थे दोनों में, ठीक। क्लियर है? आगे बढ़ जाएं, चलिए उनतीस नंबर क्वेश्चन देखिए। उनतीस नंबर क्वेश्चन क्या है? वैश्विक तापमान के बढ़ने की समस्या से निपटने के लिए अपने लोगों पर कार्बन कर लगाए जाने का प्रस्ताव करने वाला विश्व का पहला देश निम्नलिखित में से कौन सा है? करेंट का क्वेश्चन है भाई साहब, करेंट का क्वेश्चन है, बताइए <coughs> बताइए कौन कौन सा है? जर्मनी, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, जापान। जल्दी जल्दी आप लोग कमेंट कीजिए। उसका राइट आंसर न्यूजीलैंड। क्या है? न्यूजीलैंड, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, ऑस्ट्रेलिया, इस सब का राजधानी आप लोग बताइए। जापान का टोक्यो, ऑस्ट्रेलिया का कैनबरा, है ना। न्यूजीलैंड का क्या है बताइए तो, और जर्मनी का बताइए। छोड़ देंगे हर एक क्वेश्चन में एक दो को छोड़ेंगे आप लोग को लिखने के लिए, तब पढ़ने में बोर नहीं होना है, ठीक है। बस इतना अब कहिएगा कि सर कोई बात नहीं बना रहे हैं, सिर्फ ऐसे ही पढ़ा रहे हैं, तो बोर नहीं होना है, क्योंकि नो बकवास, सिर्फ बात, ठीक, ओनली फैक्ट, नो बकवास, क्योंकि हम लोग को आगे सामने दिख रहा है, बता चुके हैं 45 दिन 45 मैराथन, ठीक। आगे बढ़ जाते हैं, चलिए तीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में वर्ष 2005 में इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र ने उल्लेखनीय उन्नति की थी? बताइए। पहला ऑप्शन है फास्ट ब्रीडर टेस्ट रिएक्टर के यूरेनियम प्लूटोनियम मिश्रित कार्बाइड ईंधन का पूर्ण संसाधनीकरण, धातु कर्म में रेडियो आइसोटोप्स के नए अनुप्रयोग, गुरुजल के उत्पादन हेतु एक नई प्रौद्योगिकी और उच्च स्तरीय नाभिकीय कचरे के प्रबंधन हेतु एक नई प्रौद्योगिकी, ठीक है। इसमें आप लोग जान लीजिए, राइट आंसर होगा option A fast breeder test reactor के यूरेनियम प्लूटोनियम मिश्रित कार्बाइड ईंधन का पूर्ण संसाधनीकरण इस क्षेत्र में 2005 में, ठीक है। थोड़ा सा चेंज क्या करता है मालूम है फॉर्मेट, इस क्वेश्चन को अगर चेंज करेगा कभी तो ई वाला को दे देगा क्वेश्चन में और वर्ष पूछ देगा तो वर्ष 2005 इफेक्ट आपको याद रखना है, ठीक? कि निम्नलिखित में किस क्षेत्र में वर्ष 2005 में इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र ने उल्लेखनीय उन्नति की तो फास्ट ब्रीडर टेस्ट रिएक्टर के यूरेनियम प्लूटोनियम मिश्रित कार्बाइड ईंधन के पूर्ण संसाधनीकरण में, ठीक है? और यही पूछ देगा क्वेश्चन में कि फास्ट ब्रीडर टेस्ट रिएक्टर में जो है यूरेनियम और प्लूटोनियम मिश्रित कार्बाइड ईंधन जो है पूर्ण संसाधनीकरण कब हुआ था, किस वर्ष? तो वर्ष 2005 में। और नाम क्या था? इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र ने किया था। किसने किया था? तो इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र ने किया था, ठीक है? अगला क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पर चलते हैं हम लोग। कह रहा कि इच्छा मृत्यु को कानूनी रूप देने वाला पहला देश, इच्छा मृत्यु को कानूनी रूप देने वाला पहला देश स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रेलिया, नीदरलैंड, कनाडा सही नजर आ रहा है, ठीक है, नजर आ रहा है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? नीदरलैंड। पहला जो देश है नीदरलैंड, ठीक है। आप लोग को पता होगा कि आईपीसी जो आईपीसी का मतलब इंडियन पेनल कोड ना, इसका धारा है एक तीन सौ नौ, ठीक, पढ़े आप लोग। इसके अंतर्गत आत्महत्या का जो है दंडनीय अपराध घोषित किया गया है, आत्महत्या को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है बत्तीस, कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा आयोग सर्वप्रथम भारत के संविधान की किसी धारा के अंतर्गत किसी निश्चित प्रावधान के अनुपालन में स्थापित किया गया था? तो इसका राइट आंसर आप लोग होगा, जान लीजिए चुनाव आयोग। चुनाव आयोग एक ऐसा आयोग था, पहला आयोग था जो भारत के संविधान की किसी धारा के अंतर्गत किसी निश्चित प्रावधान के अनुसार स्थापित किया गया था और इसकी स्थापना 25 जनवरी 1950 को की गई थी। कब? 25 जनवरी 1950, 1950। और प्रथम कौन थे? कौन थे? सुकुमार सेन। प्रथम चुनाव आयुक्त कौन थे? अभी कौन है? सुशील चंद्रा, चेंज हुए हैं, सुशील चंद्रा, ठीक है। और इसकी नियुक्ति कौन करता है? मुख्य चुनाव आयोग की नियुक्ति कौन करता है ये पूछता है, ठीक, राष्ट्रपति। और चुनाव आयोग के बारे में अनुच्छेद कहाँ से कहाँ तक है? तो आपको 324 से तीन सौ उनतीस है कि नहीं, 324 से तीन सौ उनतीस, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर तैंतीस, हाँ यस तैंतीस, देख लेते हैं, तैंतीस को ऊपर तक ले जाते हैं जहां तक जाता है, यहाँ आ गया, ठीक। इसमें थोड़ा सा करना होगा तो आप लोग टेंशन नहीं लीजिएगा, समझा देंगे हम ढंग से। देखिए कह रहा है कि विश्व आर्थिक फोरम यानी विश्व आर्थिक मंच जो है उसकी वार्षिक बैठक का स्थल दावोस, इसका वार्षिक बैठक का स्थल कहाँ है? दावोस। यही आपको दूसरा में पूछ देगा कि विश्व आर्थिक फोरम की <clears throat> बैठक कहाँ हुई थी, तो दावोस। दावोस किस कंट्री में आपको बताना है? दावोस स्विट्जरलैंड में। स्विट्जरलैंड की राजधानी है क्या दावोस? दावोस स्विट्जरलैंड की राजधानी है, बताइए।
ठीक है, चलिए अब है <clears throat> विश्व आर्थिक मंच की स्थापना कब की थी बताइए? विश्व आर्थिक मंच की स्थापना जो है 1971 में की गई थी। कब की गई थी? 1971 में की गई थी। अगला क्वेश्चन है कि ओलंपिक में खेलों, ओलंपिक में खेलों में किस खेल के लिए Bell Parker cup, Bell Parker cup <clears throat> बताना है, बताइए। तो वो हो जाएगा मुक्केबाजी। जैसे क्रिकेट में देवधर ट्रॉफी है ना, बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी है ना, दलीप ट्रॉफी, ये सब होता है। आपको बैडमिंटन में हो गया, आपको फुटबॉल में Davis cup, Merdeka cup, Santosh trophy, Rovers cup है ना, वैसे ही आपको हॉकी में आगा खां कप है ना, बेटन कप, ध्यानचंद ट्रॉफी, ध्यानचंद से आया, याद रखिएगा। हम लोग मनाते हैं खेल दिवस, कब मनाते हैं बताइए? खेल दिवस। Question number thirty five, question number thirty five की ओर चलते हैं, ठीक। कहाँ तक है इसको ले लेते हैं ऊपर तक, थर्टी फाइव, चलिए थर्टी फाइव से थर्टी सेवन तक तो कम से कम हो ही जाएगा। चलिए thirty five, question number thirty five देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, प्राचीन नगर तक्षशिला निम्नलिखित में से किन के बीच में स्थित है? सिंधु तथा झेलम, झेलम तथा चिनाब, चिनाब तथा रावी और रावी तथा ब्यास। बताइए। सिंधु तथा झेलम, सिंधु नदी का स्थल बताइए कहाँ से निकलती है? मानसरोवर के सन्नोखाप जो ग्लेशियर से निकलती है। अब भारत में यह लेह में प्रवेश करती है। भारत में अगर बात करेंगे सिंधु नदी कहाँ आती है तो लेह में, और ऐसे ही जाके पाकिस्तान होते कहाँ गिर जाती है? अरब सागर में। कहाँ गिरती है? अरब सागर में, ठीक है, अरब सागर में गिरती है। कोई दिक्कत है? पाकिस्तान में जाती है, अरब सागर में गिरती है। और ये झेलम, चिनाब, रावी, सतलज, ब्यास जो है इसकी पाँचों नदियाँ हैं, बताया जाता है ना, पाँच, पंच नदी उसमें। आगे आ जाइए, छत्तीस नंबर क्वेश्चन क्या है? छत्तीस नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा विद्रोह बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास आनंद मठ के द्वारा प्रसिद्ध हुआ था? बंकिम चंद्र चटर्जी का उपन्यास था आनंद मठ, ठीक, ये प्रसिद्ध हुआ था सन्यासी विद्रोह, जो आपको सत्रह सौ छियासठ कहते हैं इसको, तब तक से अठारह सौ तक, ऐसे ही ना लिखा जाता है। इसमें क्या था बताइए? भील विद्रोह कब हुआ था बताइए? भील विद्रोह बताइए कब हुआ था? भील विद्रोह कब हुआ था? देखिए नजर आ रहा है भील विद्रोह। रंगपुर तथा विद्रोह हो गया आपको। निम्नलिखित में से अगला देखिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन यहाँ से आप लोग को नजर आ रहा है। सैंतीस नंबर क्वेश्चन बताना है। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य नहीं है? पढ़िए चारों ऑप्शन, चारों ऑप्शन पढ़िए।
अब हम बत, आप लोग लिख लिए तो लिख लिए, हम बता दे रहे हैं। सेवाराम के नेतृत्व नेतृत्व किसने किया था? सेवाराम ने किया था। और कब हुआ था? 1825 से 1831 1825 से 31 के बीच में। ठीक है, भील विद्रोह कहाँ हुआ था? पश्चिमी घाट। कोई दिक्कत है? पश्चिमी घाट। ठीक, आगे बढ़िए, चलिए बोलिए। सैंतीस नंबर क्वेश्चन का जवाब दीजिए। अब हम भी पढ़ लेते हैं। सत्य नहीं है पूछ रहा है मतलब कि <clears throat> महानदी का उद्गम छत्तीसगढ़ में, गोदावरी नदी का उद्गम महाराष्ट्र में, कावेरी नदी का उद्गम आंध्र प्रदेश में और ताप्ती नदी का उद्गम जो है, कावेरी नदी का उद्गम आंध्र प्रदेश में कहाँ से हो जाएगा? ये वाला जो है करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि कथन सत्य नहीं है पूछ रहा है। टोटल कभी कभी क्या करते हैं, सत्य देखते हैं कि कौन सा कथन सत्य और जल्दी में मारते हो महानदी का तो छत्तीसगढ़ में मार दिया पटाख से। जी नहीं, ऐसा नहीं करना है बिल्कुल भी, क्योंकि पहले पूरा पढ़ लेना है, लास्ट में नहीं लगा हुआ है क्या, इसको पहले अच्छे से पढ़ लेना है, समझे कि नहीं? अब नहीं पढ़िएगा तो हो जाएगा दिक्कत, नहीं पढ़िएगा तो हो जाएगा दिक्कत। इसलिए बताइए कावेरी नदी का उद्गम मंदिर कहाँ है, बताइए। कावेरी नदी का उद्गम स्थान जो है वो तालकोटी कर्नाटक में है। कर्नाटक में एक जगह है तालकोटी। बाकी सब सही है, बाकी सब सही है। महानदी छत्तीसगढ़ से आता है ना जी, दिखाई दे रहा है। सेवाराम सत्रह सौ छियासठ लेह, थोड़ा सा धीरे आराम से लिखना होगा, लभेर के नहीं लिखना होगा ना, है। चलिए ठीक, तो कावेरी नदी का उसका स्थान ताल कावेरी कर्नाटक में है और कर्नाटक तथा उत्तरी तमिलनाडु में बहने वाली एक नदी है। और इसको आप लोग जानते हैं कि ब्रह्मगिरी के पहाड़ी से निकलती है, पश्चिमी घाट के, ठीक है। और गोदावरी नदी जो है इसका पश्चिमी घाट में त्र्यंबक पहाड़ी से निकलती है और यह महाराष्ट्र के नासिक जिले से निकलती है गोदावरी नदी, इसीलिए महाराष्ट्र गोदावरी का है, सही है। ताप्ती का मध्य नर्मदा और ताप्ती है ना, कहाँ किधर जाती है? अरब सागर में, उधर एस्चुअरी का निर्माण करती है, सही है ना, पूछता है। बाकी सब तो <coughs> बंगाल की खाड़ी में आती है और डेल्टा का निर्माण करती है, है ना। ये सब क्वेश्चन पढ़ने वाला है। अब अड़तीस उनचालीस नंबर देख लीजिए। अड़तीस नंबर क्वेश्चन क्या है, पढ़िए। अड़तीस नंबर क्वेश्चन पढ़िए कि निम्नलिखित में से कौन एक हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायक है? गीता चंद्रन, लीला सैमसन और क्या नाम है इनका, गंगूबाई हंगल या स्वप्न सुंदरी। पढ़िए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये क्वेश्चन आपको शास्त्रीय नृत्य से है, तो बताइए निगारा के निम्नलिखित में से आ, कौन एक हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायक है? हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायक है तो Gangubai Hangal, Gangubai Hangal is right answer. कोई दिक्कत है? Gangubai Hangal is right answer, Gangubai Hangal is right answer. अगला क्वेश्चन है कि कोलंबो से अल्मोड़ा तक व्याख्यान निम्नलिखित में से किसके अनुभवों पर आधारित है?
बताइए। अच्छा एक लीला सैमसन नाम है, इनका भी पूछता है, सेंसर बोर्ड की अध्यक्ष रह चुकी हैं और भरतनाट्यम में से ये है, भरतनाट्यम से संबंध रखती है लीला सैमसन। ये क्वेश्चन में आया हुआ है, कहीं क्वेश्चन हमको मिला था इसलिए आप सबको हम बता दिए। चलिए, कोलंबो से अल्मोड़ा तक व्याख्यान निम्नलिखित में से किसके अनुभव पर आधारित है, बताइए। अच्छा, स्वप्न सुंदरी भी है, इनका है कुचिपुड़ी से संबंधित है, ये भी इंपॉर्टेंट है, कुचिपुड़ी, ठीक, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश में ना, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश है ना। चलिए ठीक, ये हो गया। अब आगे बताइए कि तो ये था स्वामी विवेकानंद, कोलंबो से अल्मोड़ा तक, और गांधी जी वाला उधर, पेरिस वाला उधर, समझ में आ रहा है। स्वामी विवेकानंद के अनुभवों पर कोलंबा, कोलंबो से अल्मोड़ा तक का व्याख्यान आधारित है। कर्म योग, ज्ञान योग, राजयोग, ये सब पुस्तक कौन लिखा है? स्वामी विवेकानंद। और रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने किया है? स्वामी विवेकानंद, रामकृष्ण मिशन। क्लियर है? अभी पीछे क्वेश्चन में भी आया था। आगे बढ़ जाए, चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए, ये थोड़ा सा दिक्कत है पीडीएफ में, पीडीएफ भी ढंग से नहीं दिया है लोग, देखना पड़ेगा। नज़र आ रहा है क्या? वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद का अध्यक्ष कौन है? चलिए, भारत में हरित क्रांति का थोड़ा सा दिक्कत होगा, देखते हैं कहाँ तक ये है। अगर ऐसा होगा तो फिर ठीक है, ठीक है, बस एक दो क्वेश्चन का है, आप लोग को पढ़ के हम सुना दे रहे हैं, दिक्कत नहीं होगा। चालीस नंबर क्वेश्चन में है ना, एक मिनट, चालीस नंबर क्वेश्चन में है कि वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद का अध्यक्ष कौन है? वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद के अध्यक्ष कौन है? भारत के राष्ट्रपति, भारत के उपराष्ट्रपति, भारत के प्रधानमंत्री या कोई और? आप लोग को बताना है, बताइए। मेरे हिसाब से तो भारत का प्रधानमंत्री ही होता है, सही है। वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद के अध्यक्ष जो होते हैं भारत के प्रधानमंत्री होते हैं, और नीति आयोग के अध्यक्ष भी जो होते हैं भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। नीति आयोग की घोषणा पंद्रह अगस्त 2014 को की गई थी प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा, और इसकी स्थापना जो है <clears throat> जनवरी में किया गया था 2015 में, राइट। और किसके आयोग उपलक्ष्य में आया था? तो योजना आयोग के उपलक्ष्य में, ठीक। पहले योजना आयोग चलती थी, फिर नीति आयोग, सही है। जैसे प्रधानमंत्री जो है योजना आयोग, राष्ट्रीय विकास परिषद है ना, आपको पुरातत्व विभाग, अंतरिक्ष विभाग, इस सब का अध्यक्ष कौन होता है? इस सब का अध्यक्ष आपको प्रधानमंत्री ही होता है। और राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण, इसके भी प्रधानमंत्री होता है। अगला क्वेश्चन इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, क्या है? भारत में पसना रहा है कि नहीं आप लोग को? ठीक है, आप लोग को थोड़ा दिख रहा है ज़्यादा, ठीक। भारत में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? अभी हम करवाए हैं, एम एस स्वामीनाथन, सही है।
अब विश्व में नॉर्मन बोरलॉग, अगर विश्व में पूछेगा तो सही है, ठीक। और वो <coughs> आप लोग को बताया था कि वर्गीज कुरियन श्वेत क्रांति के नहीं है, और कब हुआ था? अगर दशक पूछेगा तो 1960 का, और वर्ष पूछेगा तो उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ। और तीसरा फॉर्मेट में पूछता है क्या सबसे ज़्यादा किसका हुआ था? गेहूं का ना, गेहूं फिर चावल, ये सब सही बोल रहे हैं, ठीक है। तो अगर पूछ देता है कि कौन से योजना के अंतर्गत, तो तीसरी पंचवर्षीय योजना लिखिएगा, मतलब इसके अंतर्गत नहीं, इसके बाद, इसके फलस्वरूप, क्योंकि तीसरी पंचवर्षीय योजना जो है हमारी असफल रही थी, उन्हें जिसका कार्यकाल था उन्नीस सौ इकसठ से पैंसठ, और असफल इसलिए रही थी क्योंकि बासठ में चाइना से युद्ध हुआ था और पैंसठ में पाकिस्तान से। अब बा-, बाकी पहली जो थी उन्नीस सौ इक्यावन, दूसरी उन्नीस सौ छप्पन से शुरू हुई थी, है ना। चलिए क्लियर है, पाँच पाँच साल की होती थी। आगे बढ़ जाते हैं। बयालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, बयालीस नंबर क्वेश्चन है कि श्री कुमार बनर्जी निम्नलिखित में से किससे संबंधित हैं? ये उस टाइम का करंट का है, तो इसको आगे बढ़ जाए, इसको आगे बढ़ जाए बताते हैं। ये ऊर्जा आयोग से संबंधित है। चलिए, परमाणु ऊर्जा आयोग से संबंधित है, ठीक है, परमाणु ऊर्जा। और हैदराबाद में राष्ट्रीय स्मार्ट गवर्नमेंट क्या है? ये करंट वाला है, राष्ट्रीय स्मार्ट गवर्नमेंट संस्थान हैदराबाद में, ठीक। उनचास बयालीस तैतालीस, आगे बढ़ना होगा। बयालीस नंबर देख लीजिए, इस पर हम लोग बात कर रहे थे। श्री कुमार बनर्जी, है ना, श्री कुमार बनर्जी निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो आंसर हो जाएगा परमाणु ऊर्जा आयोग, परमाणु ऊर्जा आयोग। देख लीजिए आप लोग, कह रहा है कि श्री कुमार बनर्जी निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो आंसर हो जाएगा परमाणु ऊर्जा आयोग। जैसे एक ऑप्शन था भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन, इनमें से कोई नहीं, है ना। तो बताइए राष्ट्रीय, अब बोलते हैं हैदराबाद में राष्ट्रीय स्मार्ट गवर्नेंस क्या है? राष्ट्रीय स्मार्ट गवर्नेंस, राष्ट्रीय दोनों मिला के चल रहे हैं इसलिए ऐसा हो रहा है। राष्ट्रीय स्मार्ट गवर्नेंस संस्थान हैदराबाद में स्थित है। बताइए भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ है, आप लोग बताइए। और चलिए आगे बढ़ते हैं कि वह भारतीय टेनिस, अच्छा इसमें पूछ, जैसे राष्ट्रीय स्मार्ट गवर्नमेंट संस्थान पूछ दिया, ठीक, तो ऐसी भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र आप लोग बताइए कहाँ पर है। और होमी जहांगीर भाभा इसके ये थे, तो अब चलिए हिंट्स दे दिए हम आप सबको, ठीक है। एच जी भाभा ऐसे ही बताता है ना, शॉर्टकट में लिख दे रहे एच जी भाभा, ठीक है, एच जी भाभा। चलिए राष्ट्रीय स्मार्ट गवर्नेंस संस्थान कहाँ स्थित है? हैदराबाद में। क्लियर है। अब बताइए, अब बताइए राष्ट्रीय भू भौतिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो हैदराबाद में। राष्ट्रीय भू, ठीक, और रासायनिक प्रयोगशाला पूछेगा तो पुणे, कोई दिक्कत है? रासायनिक कहाँ है? पुणे। भारतीय मौसम वेधशाला कहाँ है? पुणे, है ना। चमड़ा अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो चेन्नई। चमड़ा अनुसंधान, चमड़ा मौसम वेधशाला रासायनिक बोलिए दिए थे, हैं? मौसम ऐसे होता है, दंती से, मौसम वेधशाला, ठीक है, ये सब। क्लियर है? चलिए, अगला क्वेश्चन देखिए, वह भारतीय टेनिस खिलाड़ी जो चौवालीस नंबर है, फ़िल्म निर्माण हेतु हॉलीवुड से जुड़े हैं, फुल फ़िल्म निर्माण हेतु हॉलीवुड से जुड़े हैं। कौन है? N eight N Night Shyamalan, Leander Paes, Vijay Amritraj, Ashok Amritraj. तो राइट आंसर हो जाएगा लिएंडर पेस। लिएंडर पेस जो हैं, भारतीय टेनिस खिलाड़ी हैं जो फ़िल्म निर्माण हेतु हॉलीवुड से भी जुड़े हुए हैं और लिएंडर पेस को इंडियन एक्सप्रेस के नाम से भी जाना जाता है। आप लोग को पता होगा इंडियन एक्सप्रेस लिएंडर पेस को कहा जाता है है ना? Tata Nagar express Varun Aaron, Rawalpindi express Shoaib Akhtar, Terminator Harbhajan Singh, है ना? टर्मिनेटर टर्बनेटर हरभजन सिंह, है ना? हरियाणा का हरिकेन बोलते हैं उसको, कपिल देव को, लिटिल मास्टर, बताइए आप लोग को, लिटिल मास्टर किसको बोलते हैं? बताइए, लिटिल मास्टर सुनील गावस्कर, सही बोल रहा हूँ क्या? अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, थोड़ा सा इसको ऊपर कर लिया जाए, ठीक। क्वेश्चन नंबर यहाँ आ जाइए, उनचास तक ले लेते हैं, ऐसे ले लेंगे तो उनचास तक आ जाएगा। पैंतालीस, ओह सॉरी सॉरी सॉरी, थोड़ा सा याद नहीं रहता है अभी, नया नया है, हो जाएगा धीरे धीरे ठीक, है ना, इसमें क्या शर्माने की बात। पैंतालीस दिखाई दे रहा है, चलिए, लव निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? हाँ, लव निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? क्लियर तो नजर आ रहा होगा आप लोग को भी, यहाँ थोड़ा सा डल नजर आ रहा है, ठीक है, बताइए। टेनिस, पोलो, क्रिकेट, बिलियर्ड, ठीक। अच्छा, ये सब के खिलाड़ी नेम भी पूछ देता है, मतलब संख्या, तो पोलो से याद रखना है इसे, पी ओ एल ओ, चार गो वर्ड है तो इसमें चार, पोलो में चार गो होता है। वाटर पोलो, तो वाटर कै गो हुआ बताइए? तो वैसे वाटर पोलो तो सात गो उसमें होता है, आठ गो, वैसे करके, ठीक है। और लव शब्द संबंधित शब्द जो है वो आपको संबंधित है टेनिस से, टेनिस से। सानिया मिर्जा टेनिस स्टार है या बैडमिंटन, क्या खेलती है सानिया मिर्जा, बताइए आप लोग, ठीक। जैसे क्रिकेट से अगर जुड़ा हुआ शब्द हो गया तो एल बी डब्ल्यू हो गया, वाइड बॉल हो गया, वाइड हो गया, नो हो गया, बाई हो गया, हाँ, आपको एडमोनल गार्ड बोलते हैं उसको, एडमोनल गार्ड, गार्ड हो गया, और क्या बताए, हाँ, स्ट्रोक हो गया, गूगली हो गया, चाइना मैन हो गया। चाइना मैन पूछता है, चाइना मैन, अभी भारतीय टीम में चाइना मैन गेंदबाज कौन है? अभी भारत में चाइना मैन गेंदबाज जो भारतीय टीम में है उनका नाम है कुलदीप यादव, कुलदीप यादव, ठीक है। वैसे हो गया, जैसे पोलो में हो गया, बैकर हो गया, चक्कर हो गया, हाँ, चूका हो गया, बंडर हो गया, ये सब इस टाइप से। चलिए छियालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, 2014 के राष्ट्रमंडल खेल निम्नलिखित में से किस देश में आयोजित किए जाएँगे? 2014 के राष्ट्रीय खेल राष्ट्रमंडल खेल, देखिए मतलब ये करेंट का उस टाइम का क्वेश्चन था तो ठीक है। तो 2014 में जो राष्ट्रीय मंडल खेल आयोजन किया गया था वो स्कॉटलैंड में किया था, स्कॉटलैंड के ग्लासगो में किया गया था, ग्लासगो, ग्लासगो में किया गया था, ठीक। चलिए सही है, अब बताइए, ठीक। अब क्रिकेट वर्ल्ड कप का बात करेगा 2015 का, तो ऑस्ट्रेलिया दिया हुआ है इसलिए हम बोल दे रहे हैं न्यूजीलैंड, उस समय का बात किया गया है, ठीक, न्यूजीलैंड। अब क्रिकेट वर्ल्ड कप का बात हो गया तो 2019 का बात करते हैं, तो 2019 में फीफा वाला क्वेश्चन आगे मिल रहा है हमको कहीं, इसलिए अभी रहने दिए हैं, उसको बता देंगे। 2019 में यूके में हुआ था, इंग्लैंड एंड वेल्स में। 2023 में इंडिया में हुआ था, है ना, ठीक है। 2027 में कहाँ होना है बताइए आप लोग, 2027 में कहाँ होना है। और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024, यहाँ से क्वेश्चन आएगा, याद रखिएगा। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 से क्वेश्चन आएगा, इसको अच्छे से आप लोग कर लीजिएगा। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है Vrindavan garden, oh sorry, Vrindavan garden, garden जो है कहाँ स्थित है? वृंदावन गार्डन कहाँ स्थित है बताना है, बताइए। इधर आ जाते हैं हम। अब बताइए वृंदावन गार्डन कहाँ स्थित है, बताइए। ठीक, राइट आंसर कौन सा क्वेश्चन था? सैंतालीस नंबर। मैसूर में वृंदावन लगा हुआ तो मथुरा में नहीं कर दीजिएगा, वृंदावन सिर्फ पूछेगा तो मथुरा में होगा, ठीक है। जैसे मैसूर में, ठीक है, जैसे श्रीरंगपट्टनम पूछ देगा तो मैसूर में, धर्मशाला हिमाचल प्रदेश में, ये सब याद रखने वाला चीज़ है ना। आ, आपको गरम कुंड ब्रह्म कुंड जो है वो राजगीर में, इस टाइप का आपको सूर्य मंदिर कोणार्क में, नवग्रह वन, ये सब बताना है ना, है ना। अच्छा फीफा का कुछ बात कर लिया जाए क्या, आगे क्वेश्चन में भी मिला था, लेकिन फीफा का भी अगर बात कर जाए तो 2018 वाला रूस में हुआ था। फीफा देख लीजिए, फीफा 2018 वाला हुआ था रूस में, ठीक ठीक। 2022 वाला, 2022 वाला आपको हुआ था कतर में, ठीक, समझे। 2026 वाला कहाँ होगा बताइए, 2026 वाला बताइए कहाँ होना है। 2030 वाला भी दिया हुआ है, 2032 वाला, ये सब पूछता है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। ज़्यादा लंबा हो जाएगा इसलिए हम लोग थोड़ा आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अड़तालीस कहाँ तक है, चलिए पचास तक है, पचास तक ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस क्या है, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस क्या कह रहा है आपको, देखिए तो कह रहा है कि उस राज्य का नाम बताएँ जहाँ से अधिकतम संख्या में केंद्रीय रेलवे मंत्री हैं। उस राज्य का नाम बताना है जहाँ से अधिकतम संख्या में केंद्रीय रेलवे मंत्री बने हैं, तो वो हैं बिहार। दो केंद्रीय रेलवे मंत्री तो आपको ऐसी याद है, एगो लालू जी थे, ठीक, एगो शायद नीतीश जी भी बने थे, ठीक है। और बताइए, और नाम किसी को याद है तो बताइए, और नाम किसी को याद है तो बताइए। एक ललित नारायण सिंह थे, जॉर्ज फर्नांडिस थे, रामविलास पासवान थे, हैं, जॉर्ज फर्नांडिस, ललित नारायण बोले अभी, रामविलास पासवान जी भी। तो क्या है, उस समय उस राज्य का नाम बताना है जहाँ से अधिकतम संख्या में केंद्रीय रेलवे मंत्री रहे, तो बिहार, ठीक। और ये भी कह सकते हैं कि उस राज्य का नाम बताइए जहाँ से अधिकतम प्रधानमंत्री रहे, तो उत्तर प्रदेश हो जाएगा, है ना? सही बोल रहे हैं क्या? उत्तर प्रदेश। आप लोग को बताना है कि कितने हैं वहाँ से बने हैं, आठ या नौ, कितने प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश से बने हैं, आठ या नौ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगला उनचास, चलिए क्या है, कहा कि निम्नलिखित में से कौन एक टेनिस खिलाड़ी है? Johnny Weissmuller, Dane Carter, Greg Jones, ठीक है। ये सब आप लोग को पूछता ही पूछता है, ये सब आप लोग को पूछता ही पूछता है, ध्यान में रखना है। बताइए, Dane Carter, Greg Jones, Johnny Weissmuller. तो ग्रेग जॉन्स एक टेनिस खिलाड़ी हैं, ग्रेग जॉन्स टेनिस खिलाड़ी हैं, ठीक है। ग्रेग जॉन्स जो है एक टेनिस खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए पचास नंबर, उस समय का था करंट का, सब करंट अफेयर वाला इसलिए आगे बढ़ जाना है टिक कर करके। चलिए अगला है पचास नंबर क्वेश्चन, दिखाई दे रहा है क्या? हाँ, श्री एच आर भारद्वाज राज्यपाल है, ठीक, उसी टाइम का था, अभी तो चेंज हो गए होंगे, ठीक। लेकिन कि क्या बोल रहा है, श्री एच आर भारद्वाज जो हैं राज्यपाल हैं, बताइए, कर्नाटक के, उस टाइम का था, ठीक। अभी कर्नाटक के राज्यपाल कौन है बताइए, अभी कर्नाटक के राज्यपाल कौन है बताइए। केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तीनों का लिखना है आप लोग को, ठीक है, तीनों का लिखना है। हम इधर स्लाइड कर रहे हैं तब तक तीनों का जल्दी से लिख के बताइए। तो देखिए साथ में अगर करिएगा ना तब मज़ा आएगा, ऐसे मज़ा नहीं आएगा, ऐसे अच्छा बिल्कुल भी नहीं लगेगा। इसलिए मन लगा के नो सीधा बात नो बकवास में हम लोग चलते हैं। देखिए इक्यावन नंबर क्वेश्चन, तीन मिश्रण जिनमें दूध तथा पानी, अच्छा मैथ्स का क्वेश्चन है, तो बस मैथ्स का क्वेश्चन याद रखना है। मैथ्स और रीजनिंग का एक अलग क्लास बना दूंगा मैं, ठीक है, वो चलेगा, मैथ्स भी और रीजनिंग, क्योंकि सेवेंटी फाइव जी के जी एस है तो हम सोचे सेवेंटी फाइव जी के जी एस कर लेते हैं, और बाकी जो सेवेंटी फाइव मैथ रीजनिंग है वो अलग एक वीडियो में रहेगा, उसमें भी, ठीक है, कि मैथ रीजनिंग अलग आराम से पढ़ लीजिएगा और जी के जी एस अलग कर लीजिएगा, कोई टेंशन नहीं रहेगा। तो चलिए लिख लीजिएगा, याद रखिएगा इक्यावन नंबर क्वेश्चन मैथ्स का। बावन नंबर क्या है, अच्छा जीके का, इसको देख लीजिए क्या है, जीएस का, साइंस का क्वेश्चन है। करा निम्नलिखित में से कौन सा बर्ड फ्लू वायरस है जिसे एवियन फ्लू वायरस भी कहा जाता है। अच्छा ऐसे कह दिएगा कि एवियन फ्लू वायरस किसको कह देता है, ऑप्शन में दे देगा कि बर्ड फ्लू, स्वाइन फ्लू, ये सब करके, हाँ तो बताना है।
कहने गया, वो चला गया। वर्तमान में हम बोल रहे थे ना थावरचंद गहलोत, ठीक है, राज्यपाल हैं, ठीक है। और राजस्थान के कलराज मिश्र, उत्तर प्रदेश के आनंदीबेन पटेल, ये सब तो आप लोग को याद ही होगा, हैं। चलिए बताइए, एच वन एन वन या एच फाइव एन वन या एच फाइव एन वन, बताइए। एच फाइव एन वन कौन सा है बताइए, सही लिखे हैं हम, बताइए। <coughs> चलिए सही है ना, एच फाइव एन वन। अच्छा, मनुष्य वाला जो होता है उसको क्या बोलते हैं? एशियन फ्लू वायरस एक प्रकार का जो है इन्फ्लुएंजा वायरस है, इन्फ्लुएंजा से होता है, ठीक है ना, वायरस से होने वाला रोग है, इन्फ्लुएंजा टाइप का, ठीक है। चलिए, और स्वास्थ्य संगठन ने एच फाइव एन वन, ठीक है, कारण संक्रमित लोगों की मृत्यु दर सिक्सटी फाइव, इससे मरने वाले लोगों की जो है सिक्सटी फाइव परसेंट बताया है फीसदी, ठीक है, सिक्सटी फाइव परसेंट। अगला क्वेश्चन पढ़िए, मोबाइल सिम कार्ड में सिम का अर्थ है, मतलब सिम का आपको फुल फॉर्म बताना है सिम का। तो सब्सक्राइबर कहने गया identification module, subscriber identification module आप लोग को दिखाई दे रहा है जी, सब्सक्राइबर आइडेंटिफिकेशन मॉड्यूल, ठीक है। और बताइए, अच्छा आप लोग रैम का बताइए, रैम का बताइए, यही सब पूछता है। रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, ज़्यादा लभेर दे रहे हैं का, बस जल्दी जल्दी करने को बता रहे हैं। एक रोम भी पूछता है, ठीक, रोम भी पूछता है, या पूछ देगा आपको एटीएम का, एटीएम नंबर बताइए कितने क्या को डिजिट का होता है, आपको पैन कार्ड क्या डिजिट का होता है, आधार कार्ड कितना डिजिट का होता है, ये सब नॉर्मल नॉर्मल चीज़ पूछ देगा, पूछ देता है। जैसे बीपीएससी में पीटी में पूछने लायक क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो बीपीएससी में पूछते रहता है कि दो सौ के नोट में कौन सा चित्र छापा गया है, पाँच सौ के नोट में कौन सा चित्र छापा गया है, है ना, पचास के नोट में कौन सा चित्र है, इस टाइप का, ठीक। रोम का हो गया। वायरस का बताइए, पीएनजी एक होता है, पीएनजी वर्ड आप लोग सुने होंगे, वाईफाई वगैरह जब लेते हैं नेट वगैरह, तो पीएनजी एक वर्ड होता है, इंपॉर्टेंट वर्ड है, बताइए तो पीएनजी का क्या होता है? तो portable network graphics, portable network, ठीक है, नेटवर्क ग्राफिक्स, ग्राफिक्स, ये आपको पीएनजी का होता है, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, क्वेश्चन नंबर चौवन देखिए, क्वेश्चन नंबर चौवन कह रहा है कि निम्न में से कौन सा भारी पिंड जो है सायंकाल और रात्रि में आकाश में सबसे अधिक चमकता है? ये तो सब मार देगा फटाक से शुक्र। इसीलिए इसको साँझ एवं भोर का तारा भी कहा जाता है। साँझ एवं भोर का तारा कहा जाता है। सबसे गर्म ग्रह कौन है बताइए? सबसे गर्म ग्रह कौन सा है बताइए? अब इसी को मालूम है कि पृथ्वी का जो है निकटतम ग्रह भी है, इसको पृथ्वी का भगनी या बहन भी कहते हैं। कोई दिक्कत है? शुक्र जो है सौरमंडल का छठा सबसे बड़ा है, सूर्य के सबसे निकट बुध है, हैं? और याद रखिएगा शुक्र और अरुण को छोड़ के सभी लोग कैसे करते हैं? पश्चिम से पूर्व घूमते हैं, पश्चिम से पूर्व। और बाकी शुक्र और अरुण जो है पूर्व से पश्चिम घूमते हैं, ठीक है, जब सूर्य की परिक्रमा करते हैं। क्लियर है? और सबसे ज्यादा उपग्रह पूछेगा तो शनि का, पहले बृहस्पति का था, अब शनि का। शनि का सबसे बड़ा टाइटन, बृहस्पति का सबसे बड़ा गैनीमेड। अब सबसे छोटा जो है दो गो होते हैं मंगल के, कौन कौन? फोबोस और डिमोस। सही बोल रहे हैं ना? बुध और शुक्र का कोई ये नहीं होता। और एक बृहस्पति, हाँ, क्षुद्र ग्रह किसके किसके बीच होता है बताइए? क्षुद्र ग्रह किसके किसके बीच होता है बताइए? क्षुद्र ग्रह किसके किसके बीच होता है बताना है। क्षुद्र ग्रह। चलिए हो गया। अब है पचपन नंबर क्वेश्चन देखिए। समुद्रीय शीतल पवन बहती है दिन में भूमि से समुद्र की ओर, दिन में, ये देखिए दरोगा में भी क्वेश्चन पूछा जाता है, दरोगा में भी क्वेश्चन पूछा गया था। समुद्रीय शीतल पवन बहती है, ऑप्शन नंबर बताइए। हमको लगता है ऑप्शन बी होना चाहिए इसका, क्योंकि समुद्रीय शीतल पवन जो है दिन में समुद्र से भूमि की ओर बहती है, दिन में समुद्र से भूमि की ओर बहती है। अब इसको याद करने का ट्रिक जो है वो बहुत शानदार है, देख लीजिए। कह रहा है कि समुद्रीय शीतल दिन में समुद्र से भूमि की ओर, ये समुद्र है मान लीजिए एस, ये भूमि बी, ठीक, यहाँ दिन में बह रहा है डे, ठीक, समुद्र से। तो जब पूछेगा कि आपको रात्रि में भूमि से समुद्र की ओर, ऑप्शन सी पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए, रात्रि में भूमि से समुद्र की ओर, तो वो स्थल समीर हो जाएगा, स्थल समीर हो जाएगा नाइट में, ठीक, स्थल समीर हो जाएगा, ठीक है। दिन में अगर भूमि से समुद्र की ओर कहेंगे तो समुद्र से भूमि की ओर, तो ये वाला समुद्र, समुद्रीय शीतल हो जाएगा। और रात्रि में भूमि से समुद्र की ओर जाएगा तो स्थलीय शीतल पवन, स्थलीय पवन या स्थलीय समीर कहते हैं उसको। समीर जो है पवन का ही, हवा का ही एक पर्यायवाची है, ठीक, तो स्थलीय समीर कहते हैं। इसका उल्टा, ये इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। छप्पन नंबर क्वेश्चन, तीन वर्ष की अवधि के लिए समान दर तथा समान ब्याज पर, okay, C I S I percentage का है। चलिए प्रतिवर्ष ब्याज दर ज्ञात करें, ब्याज दर सी I S I का क्वेश्चन है। ये देखिए चौवन के बाद छप्पन, दूसरा मैथ्स मिल गया। अगला फिर देखते हैं संतावन भी मैथ्स दिखाई दे रहा है, ठीक है।
चलिए, आ जाइए। अरे अभी क्यों कर दिए, थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं इसको। अच्छा यहीं तक है, दो को क्वेश्चन, उसके बाद आगे बढ़ा जाएगा। ठीक है, चलिए देखिए। अंठावन नंबर क्वेश्चन देखिए, क्या है? यदि एक पेंडुलम से दोलन करने वाली घड़ी को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाए तो घड़ी होगी। बताइए। एक पेंडुलम से दोलन करने वाली घड़ी को चंद्रमा पर एक बटा छः होता है पृथ्वी का भाग, पता है ना? चंद्रमा पर पृथ्वी का भाग कितना होता है? एक बटा कितना होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा सुस्त। चंद्रमा पर पृथ्वी का एक बटा छः भाग। चंद्रमा का आपको पलायन वेग बताइए तो कितना होता है? चंद्रमा का पलायन वेग बताइए कितना होता है? आप सबको पता होना चाहिए चंद्रमा का पलायन वेग कितना होता है। पृथ्वी का एक बटा छः भाग तो हम बता दिए, आप लोग बताइए चंद्रमा का पलायन वेग कितना होता है। चलिए आगे बढ़ जाए। चलिए अच्छा क्वेश्चन एगो है और बताइए कि पृथ्वी के सतह से ऊपर या सुरंग के अंदर जाने पर आवर्तकाल बढ़ेगा या घटेगा बताइए। आवर्तकाल बढ़ेगा और जी का मान जो है घटेगा। कहता है ना कि पृथ्वी से ऊपर या नीचे जाने पर जी का मान क्या होता है तो घटता है, लेकिन आवर्तकाल बढ़ता है। ये तो सबको मालूम होगा कि जी का मान जो है घटता है, लेकिन आवर्तकाल बढ़ता है, ये बता देना आप लोग को, ठीक है। आवर्तकाल बढ़ता है, ठीक। मैक्सिमम क्वेश्चन आप लोग जानते ही हैं जी, तो थोड़ा सा देखते हैं जो डिफिकल्ट लगता है कोशिश करते हैं वही बताया जाए। उनसठ नंबर क्या है क्वेश्चन, यही है ना, दिखाई दे रहा है। हाँ, जब प्रकाश की तरंगें जब प्रकाश की तरंगें वायु से कांच में होकर गुजरती हैं तब कौन से परिवर्त प्रभावित होंगे? तरंग दैर्ध्य, आवृत्ति तथा वेग, केवल वेग तथा आवृत्ति, या केवल तरंग दैर्ध्य तथा आवृत्ति, या केवल तरंग दैर्ध्य तथा वेग। ठीक, तो आपको पता है सब कुछ बदलता है लेकिन आवृत्ति नहीं बदलता है। ये पहचान, कभी कभी कोई क्वेश्चन याद नहीं रहेगा तो एक वर्ड भी याद रहेगा ना, तो आपको पता होना चाहिए सब कुछ बदलता है आवृत्ति नहीं बदलता है। तो जब आवृत्ति नहीं बदलता तो इसमें आवृत्ति है तो ये गलत हो जाएगा, इसमें भी आवृत्ति नजर आ रहा है तो वो गलत हो जाएगा, इसमें भी आवृत्ति नजर आ रहा है तो भी गलत होगा, इसमें नहीं है। रीजनिंग टाइप का बना दिया इसको, गलत है क्या बताइए तो आप लोग। जब प्रकाश की तरंग वायु से कांच में होकर गुजरती है तब केवल तरंग दैर्ध्य तथा वेग ही परिवर्तित होते हैं, आवृत्ति अप्रभावित रहती है, उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है। अच्छा, जब एक क्वेश्चन है कि जब प्रकाश की तरंग जो है विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाएगी तो क्या होगा?
तो पृष्ठ की ओर खींचे गए लंब की ओर झुक जाती है। पता है ना, प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का अपवर्तन, विवर्तन, ये सब। हाँ चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सूर्य सुबह और शाम के समय लाल क्यों दिखाई देता है उसका, है ना? चलिए साठ नंबर क्वेश्चन थोड़ा। साठ नंबर क्वेश्चन फिजिक्स का है, जरा बताइए। चलिए दस सेकंड, दस पंद्रह सेकंड देते हैं आप लोग को बनाने के लिए, जरा बना के बताइए तो। दस पंद्रह सेकंड देते हैं, पंद्रह सेकंड, पंद्रह से पंद्रह से तीस सेकंड देते हैं आप लोग को, बनाइए तो। बनाइए। क्या कह रहा है? कह रहा है कि एक पिंड कुल दूरी का आधा भाग वेग we one से, कुल दूरी का आधा भाग वेग we one से यात्रा कर रहा है तथा शेष आधा भाग वेग we to से कर रहा है, तब उस पिंड का औसत वेग क्या होगा? औसत वेग क्या होगा? तो आप लोग पढ़े हैं two into V one V two बट्टे क्या हो जाएगा? V one plus V two. अब we one we to क्या हम पढ़ रहे हैं? वेग आधा भाग, आधा आधा, एक के भाग को आधा आधा कर दिया, कह रहा कि एक पिंड कुल दूरी का आधा भाग we one वेग से, अब आधा भाग शेष भाग जो बचा हुआ we to वेग से, तो इस फार्मूला पर निकालिए तो उस पिंड का औसत वेग क्या होगा। तो मान लीजिए कि कुल दूरी जो है टू एक्स किलोमीटर, माना कुल दूरी हो गया टू एक्स किलोमीटर, ठीक है, टू एक्स किलोमीटर, क्लियर है। तब आगे, तब आधा दूरी कितना हो जाएगा? आधा दूरी कितना हो जाएगा बताइए? एक्स किलोमीटर हो जाएगा, कोई दिक्कत? एक्स किलोमीटर, और इतना बराबर we one लिखा हुआ है, ऐसा ही है ना? देखिए तो we one लिखा हुआ है, हैं? इसलिए कह रहा है कि औसत वेग, क्या कह रहा है? औसत वेग। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं कि टी वन बटे टी वन इक्वल टू, क्यों औसत वेग पूछ रहा है ना, तो वेग औसत कैसे निकालते हैं, औसत कैसे निकाला जाता है, है ना। तो अब हम लोग इसको कर सकते हैं तथा इसके साथ यहाँ देखिए, इसको छोड़िए, यहाँ देखिए T one equal to X by V one, या फिर इसको सेकेंड वाला को भी हम लिख सकते हैं कि आपको टी टू बराबर एक्स बाई we to, ठीक है, क्योंकि एक्स एक्स टू एक्स कुल दूरी, कुल दूरी देखिए टू एक्स माने हैं तो आधा दूरी एक्स हो गया we one, तो आधा दूरी एक्स we to हो सकता है ना, कोई दिक्कत है। तो ये लो दोनों को लेके यहाँ पर हम जब चले औसत वेग निकालना है ना, तो औसत वेग बराबर क्या होता है? औसत वेग बराबर होता है कुल दूरी बटा कुल समय, कुल दूरी बटा कुल समय। दिखाई दे रहा है? तो बड़ा बड़ा लिखने का कोशिश कर रहे हैं, देखें जरा। अच्छा ठीक है, कुल दूरी बटा कुल समय दिखाई दे रहा है, चलिए। कुल दूरी बटा कुल समय तो बस उसी बिठा लेना है कि टू एक्स कुल दूरी बटा कुल दूरी है टू एक्स टू एक्स दिखा दिए, कुल समय कुल समय कितना लगा? एक्स बराबर we one plus आपको हो गया एक्स बाई we to, ठीक है, हो गया। अब इसको निकाल लीजिएगा आप लोग, निकाल लीजिएगा तो क्या आ जाएगा, इसको हम लोग इसको कर लीजिए यहाँ पर टू एक्स भी इसको निकालिए कितना आ जाएगा, two x V one, two x V one V two गुना होगा ना जी, यहाँ पर टू एक्स से है तो we one we to से नीचे जाएगा, ऊपर जाकर गुना होगा ना, है we to, फिर नीचे लिख सकते हैं V one plus V two x. कोई दिक्कत है? देखिए तो कोई दिक्कत है? अब हम लोग कर देंगे two V one V two by V one, अब यहाँ पर कर देंगे टू एक्स एक्स कट जाएगा जी, एक्स एक्स कट जाएगा तो two V one V two by V one plus V two आ गया क्या है कहीं पर? देखिए तो है two V one V two by V one plus V two. थोड़ा सा इसको मिटाएंगे तब आप लोग को दिख जाएगा यहाँ पर, एक सेकेंड देखिए तो यही है क्या, क्या कह रहा था एक बार फिर से समझ लीजिए बढ़िया से, नजर आ रहा है आप लोग को? ठीक, एक पिंड कुल दूरी का आधा भाग, ठीक, कोई पिंड है जो कुल दूरी का आधा भाग we one से यात्रा कर रहा है तथा शेष आधा भाग वेग we to से यात्रा कर रहा है, तब उस पिंड का औसत वेग निकालना है। तो एक ही दूरी है, कुल दूरी को आधा आधा में बांट दिया, उसको we one और आधा को we to कर दिया है। तो हम क्या किए कि कुल दूरी मान लिए टू एक्स किलोमीटर, किलोमीटर है, टू एक्स किलोमीटर मान लिए, तो आधा दूरी एक्स बराबर we one हो जाएगा, तो शेष आधा ऑलरेडी we to हो जाएगा, ये कहने का जरूरत नहीं है, ये कहने का जरूरत नहीं है। तब कह रहा था कि तब उस पिंड का औसत वेग क्या होगा, यही ना कह रहा था कि उस पिंड का औसत वेग क्या होगा। तो हम निकाले यहाँ पर, इससे इतना तो कर सकते हैं two V one V two by V one plus V two, ठीक। यहाँ पर अब टी वन बराबर क्या था, टी औसत वेग निकालना था ना, तो टी वन बराबर एक्स बाई we one यहाँ तथा टी टू बराबर एक्स बाई we to, ठीक। उसके बाद क्या हम निकाले कि औसत वेग, औसत वेग बराबर, ये ना पूछा क्या होता है, तो कुल दूरी बटा कुल समय। तो कुल दूरी कितना था आपको, हम लोग यहाँ पे किए थे टू एक्स कुल दूरी, देखिए कुल दूरी हम लोग टू एक्स माने हैं तो टू एक्स लिख दिए, और कुल समय, कुल समय हम लोग को इतना लगा है x by V one plus x by V two, ठीक। तो इसको यहाँ पर जब करें, यहाँ पर कैलकुलेशन करने के बाद आएगा two into x V one, two into x into V one into V two, अब इक्वल टू सॉरी बाई में V one plus V two into x, तो एक्स एक्स हम लोग काट दिए थे, बचा को जी टू, यही ना बचा हम लोग को two V one V two by V one plus V two, जो ऑप्शन नंबर डी में हम लोग को दे गया। कोई दिक्कत? आगे बढ़ें, इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं आप लोग तो ले सकते हैं, ले लीजिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
चलिए इकसठ नंबर क्वेश्चन हो गया। बासठ नंबर क्वेश्चन देखिए। अच्छा साठ है ना ये? ठीक ठीक है, ठीक। साठ है, इकसठ नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आ जाइए। चेंज। तिरसठ, तीन हो जाएगा इतना में। चलिए। इकसठ में क्या पूछ रहा है कि एक्स किरणों का उपयोग क्रिस्टल संरचना के अध्ययन के लिए किया जाता है। एक्स किरणों का उपयोग क्रिस्टल संरचना के अध्ययन के लिए किया जाता है क्योंकि ऑप्शन ए है कि एक्स किरणों को क्रिस्टल पूर्णतः अवशोषित करता है। ऑप्शन बी है कि एक्स किरणों की तरंग दैर्ध्य तथा क्रिस्टल के अंतर परमाणु की दूरी के परिमाण की कोटि समान होती है। और ऑप्शन सी है कि एक्स किरणों की तरंग दैर्घ्य बहुत छोटी होती है अपेक्षाकृत क्रिस्टल में अंतर परमाणु दूरी के, ठीक। और ऑप्शन डी है कि एक्स किरणों के लिए क्रिस्टल पूर्णतः पारदर्शी होता है। क्यों? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा बी, क्योंकि एक्स किरणों का उपयोग क्रिस्टल संरचना के अध्ययन के लिए इसलिए किया जाता है क्योंकि एक्स किरणों की तरंग दैर्ध्य तथा क्रिस्टल के अंतर परमाणु जो होते हैं इनकी दूरी की परिमाण को की कोटि समान होती है। क्रिस्टल के अंतर परमाणु की दूरी, ठीक है, और तरंग दैर्ध्य, ठीक है, एक्स किरणों का तरंग दैर्ध्य और क्रिस्टल के अंतर परमाणु की दूरी का परिमाण का कोटि जो होता है हमेशा समान होता है, इसलिए ये याद रखिएगा। अच्छा क्वेश्चन है ये एनसीईआरटी, इसलिए सर ने आपको बताया था कि एनसीईआरटी जो है सिक्स टू टेन आपको पढ़ लेना है, जो कि आपको द exam portal पे मिल जाएगा, द exam portal पे मिल जाएगा। ऐप पर, टेलीग्राम पे भी द exam portal से आप लोग जा सकते हैं, ठीक है। द exam portal search मार लेना है, यूट्यूब पे भी, ऐप प्ले स्टोर पे भी जाके आप अपलोड कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, टेलीग्राम में भी सर्च कर सकते हैं, ठीक। अब कुछ हम लोग जान लेते हैं। अब आप लोग बताइए, ठीक है। अच्छा, एक्स किरणों का उपयोग कहाँ कहाँ होता है बताइए। एक्स किरणों का उपयोग कहाँ कहाँ, जैसे शल्य क्रिया में, एगो तो लिख लिए हम शल्य क्रिया में, और बताइए उपयोग पूछ देता है एक्स किरणों का उपयोग, आपको गामा ये सब सभी का उपयोग का पूछता है, ठीक है। सिटी स्कैन में पूछता है, रेडियोग्राफी में पूछता है, धातु की शुद्धता में पूछता है, एक्सरे में पूछता है। बस चार को याद रखिए ना, आ जाएगा शल्य क्रिया में आपको एक्सरे में, हैं। अभी और दो तीन को बता ही दिए। आगे बढ़िए, मनुष्य के मनुष्य के नेत्र के रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है हमेशा। रेटिना पर कैसा बनता है, ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बार बार मिलने वाला है। बताइए आप लोग, बताइए।
वो हम, मेरे हिसाब से ऑप्शन नंबर डी, वास्तविक तथा उल्टा। हम बोल रहे हैं मेरे रेटिना पर जो प्रतिबिंब बन रहा है वास्तविक बन रहा है, लेकिन उल्टा बन रहा है। वास्तविक राइट वाला लेफ्ट, लेफ्ट वाला राइट, लेकिन बन रहा क्या रहा है? वास्तविक। यहाँ सीधा सीधा याद उठा लेना है, ठीक। रेटिना का पूछेगा तो वास्तविक के साथ उल्टा आपको ढूंढना है, ठीक। रेटिना आपको होना चाहिए पता कि पर्दे की भांति कार्य करता है, ठीक। अच्छा, जो आंखों में जो बदलने वाली भाग होती है जिसको ये किया जाता है वो किस कौन सा होता है आंख का, जिसको ये कर सकते हैं हम, बताइए क्या है वो? कॉर्निया, क्या बोलते हैं उसको? कॉर्निया बोलते हैं क्या? अगला क्वेश्चन पढ़िए, question number sixty three, question number sixty three पढ़िए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री पढ़िए कि मान क्या है। अच्छा, कौन सा लेंस होता है मानव नेत्र, बताइए तो। मानव नेत्र जो है कौन सा लेंस होता है? पूछा हुआ क्वेश्चन है। मानव नेत्र उत्तल लेंस होता है भैया, उत्तल लेंस होता है, ये आप लोग याद रखिए। और इसका क्या पूछ सकता है बताइए? इसका अपवर्तनांक पूछता है, अपवर्तनांक कितना होता है? 1.46 अपवर्तनांक मानव लेंस का, मानव नेत्र का। वो कौन सा भांति कार्य करता है? तो उत्तल लेंस की भांति, और 1.46 आपको इसका होता है, ठीक। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है कि सीमेंट के ग्राइंडिंग प्रक्रम के अंतर्गत क्लिंकर चूर्ण में जिप्सम मिलाने का उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है कि सेंटिंग की जो दर होती है उसको मंदित करना। क्या होता है? मंदित करना। सेटिंग सेटिंग की दर को जो होता है मंदित करता है, ठीक। जैसे सीमेंट का घटक कौन कौन है? चूना, सिलिका, है ना, चूना हो गया, सिलिका हो गया, एलुमिना हो गया, फेरस ऑक्साइड हो गया, मैग्नीशियम हो गया, मैग्नीशियम सॉरी मैग्नीशियम ऑक्साइड हो गया, जिप्सम हो गया। और सबसे ज़्यादा क्या रहता है? सबसे ज़्यादा आपको इसमें मिलता है चूना, सबसे ज़्यादा रहता है चूना, और सबसे कम जिप्सम, जिप्सम सबसे कम जिप्सम, ठीक। चूना लगभग साठ परसेंट के आसपास में रहता है, चूना लगभग साठ परसेंट के आसपास में, और जिप्सम जो है लगभग डेढ़ से दो परसेंट इसमें रहता है, ठीक है। चूना साठ से पैंसठ परसेंट के आसपास, अब ये डेढ़ से दो परसेंट के आसपास, ठीक है। अगला क्वेश्चन चौंसठ नंबर नीचे है।
अच्छा इसको कर देते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं, क्योंकि इसके बाद मैथ है। मैथ आप लोग को अलग मैथ रीजनिंग बोले बता देंगे। बताइए प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव नजर आ रहा है जी? प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव बताना है। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आँख बंद करके इसको मीथेन लगा देना है। क्या सही बोल रहे हैं? अच्छा प्राकृतिक गैस है, इसके साथ एगो मुख्य अवयव पूछा है ना, लेकिन अगर पूछ देगा इसी को फॉर्मेट थोड़ा सा चेंज करेगा कि प्राकृतिक गैस के जो घटक हैं वो कौन कौन से हैं, किन किन से मतलब मिलके बनता है प्राकृतिक गैस, बताइए किन किन से मिलके बनता है, तो वो हो जाएगा मीथेन और इथेन। तब आप कहिए क्या है सर, यहाँ पर आप कंफ्यूज कर दिए, यहाँ पर कंफ्यूज आप ये कर दिए, यहाँ पर कंफ्यूज आप ये कर दिए कि कह रहे हैं कि मुख्य अवयव गैस का अवयव, तो अवयव में तो भी आ गया, लेकिन मुख्य अवयव पूछ रहा है तो हमेशा मीथेन मारना है आंख बंद करके बाबू, ठीक है, क्योंकि ये जो है घटक कौन कौन से हैं वो पूछ रहा है, घटक कौन कौन से है वो पूछ रहा है, समझ में आया? तो क्यों कह रहे हैं, क्योंकि ये जो होता है मीथेन ये तिरासी परसेंट के होता है और ये घटा दिए तिरासी कितना सत्रह हुआ, सत्रह परसेंट, सत्रह परसेंट के आसपास, ठीक, या एक परसेंट अथी रहता है सोलह मान लीजिए इसको, सोलह परसेंट इथेन और तिरासी परसेंट, इसलिए इसको मुख्य अवयव कहा जाता है। क्लियर है? चलिए प्राकृतिक गैस का, ठीक, अब आगे बढ़ जाएं। अब इधर मैथ है खाली, ठीक, छियासठ सड़सठ नंबर क्या है जी, क्या है? नहीं, सड़सठ नंबर भी, सड़सठ अड़सठ, आइए आइए, कह रहा है कि पौधों में क्लोरोफिल बनाने के लिए कौन सा तत्व सहायक होता है, बताइए। इसमें भी टाइम लगेगा जी, इसमें भी टाइम लगेगा, तो बोलिए। पौधों में क्लोरोफिल मैग्नीशियम, और किसके हरा क्यों होता है? क्लोरोफिल की वजह से ही, पर्णहरित के कारण, है ना। और क्लोरोफिल पाया कहाँ जाता है? तो क्लोरोप्लास्ट में, नाम से पता चलेगा, क्लोरोप्लास्ट में। याद रखने का तरीका क्या है? प्लास्टिक में बहुत सामान ले जाता है, हालांकि प्लास्टिक यूज करना नहीं चाहिए, लेकिन प्लास्टिक में बहुत सामान ले जाता है, तो प्लास्ट याद रखना है और क्लोरो, ठीक। तो क्लोरोफिल जो कहाँ होता है? क्लोरोप्लास्ट में, ठीक, क्लोरोप्लास्ट में होता है, ठीक है। और बताइए, वाह, ये देखिए क्वेश्चन है, वह तापमान जिस पर सेंटीग्रेड और फारेनहाइट थर्मामीटर की रीडिंग एक समान होती है, तो आंख बंद करके माइनस फोर्टी, याद रखिएगा माइनस फोर्टी, माइनस फोर्टी पर सेंटीग्रेड और फारेनहाइट दोनों जो है बराबर रहता है, दोनों माइनस फोर्टी माइनस फोर्टी रहता है, ठीक। क्या कि अब सूत्र आप लोग को तो पता ही होगा क्या होता है, C by hundred minus F by दो सौ बारह जी, सही बोल रहे हैं?
एफ़ माइनस बत्तीस बटे अस्सी, कुछ भी नहीं। एस माइनस बत्तीस बटे कितना हो जाएगा? एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी होता है। चलिए उसके बाद इस पर निकाल लीजिए आप लोग, दोनों बराबर हो जाएगा। ठीक, चलिए आगे बढ़ जाए। दो गो और क्वेश्चन है जीके जीएस का, ठीक है। तो नहीं यार, यही दिक्कत करता है। हाँ ठीक, चलिए देखिए थोड़ा, अच्छा ठीक, ऊपर ही कर देते हैं, सबसे अच्छा रहेगा। ये आप लोग देख लीजिए, आ ही जाएगा, इसलिए बता रहे हैं कि निम्न में से कौन सा पदार्थ नाभिकीय रिएक्टर में मंदा का काम करता है, बताइए। भारी जल, सही है, भारी जल, बताइए जल्दी से बताइए आप लोग। ठीक, और उसके बाद मैथ का क्वेश्चन है, आगे बढ़ते हैं बहत्तर के बाद। ये सब मैथ है, सब मैथ है। चलिए छिहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, प्रकाश, छिहत्तर नंबर क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषण का अंतिम उत्पाद क्या है? प्रकाश संश्लेषण का अंतिम उत्पाद क्या है? चलिए ऑक्सीजन और जल दो को हम छांट दे रहे हैं, ऑक्सीजन और जल दोनों में से कौन सही होगा वो आप बताइए, जल्दी से बताइए, इसके बाद आगे बढ़ना है, ठीक है, जल्दी जल्दी बताना है। प्रकाश संश्लेषण का अंतिम उत्पाद अगर पूछेगा तो राइट आंसर हो जाएगा न ऑक्सीजन न जल। <coughs> कार्बोहाइड्रेट अगर <coughs> ऑप्शन में है तो कार्बोहाइड्रेट जाएगा। ये आपको पता है ना, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया दो प्रकार की होती है, प्रकाशिक और अप्रकाश, अप्रकाशिक, है ना। और प्रकाशिक जो होता है ग्रेना में होता है और अप्रकाशिक जो होता है वो स्ट्रोमा में होता है, ठीक है। हाँ, और ये छोड़ते क्या है प्रकाश संश्लेषण के बाद? ऑक्सीजन, है ना। चलिए अगला है, एक दिए गए सप्ताह में बृहस्पतिवार, शुक्रवार तथा शनिवार को अड़तीस डिग्री, जबकि इसी सप्ताह के लिए, अच्छा ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, चलिए ठीक। एक है कि निम्नलिखित सूचना पर विचार कर गीता सीता की आयु बराबर है, अच्छा ठीक है, रीजनिंग आ गए। चलिए अब आगे देखते हैं।
वायु का वेग संबंधित है, अठासी नंबर। याद रखिएगा, जो ऐप पर आपका दिया हुआ है BSSC अपना SET-1, किसका हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं ये पता होना चाहिए ढंग से, ठीक। हम लोग जो डिस्कशन कर रहे हैं वो BSSC SET-1 आपके द EXAM PORTAL app पे दिया हुआ है, द EXAM PORTAL app पर दिया हुआ है, ठीक है, द EXAM PORTAL app पर दिया हुआ है, ठीक है, पोर्टल ऐप पर दिया हुआ है। तो याद रखना है, उसी का डिस्कशन हम लोग कर रहे हैं। जितने लोग परचेज किए हैं उनको पता चल रहा होगा, तो आप लोग टेंशन मत लीजिए। ये अभी जीके जीएस है और मैथ्स रीजनिंग जो हम छोड़ रहे हैं उसका अलग वीडियो बनाएँगे, फ्रेश मैथ्स रीजनिंग का अलग, जीके जीएस का अलग, ठीक है, इसलिए टेंशन नहीं लेना है। बताइए वायु का वेग किससे संबंधित है, दाब प्रवणता से आ, या पृथ्वी की अपनी धुरी के घूमने से, कैसे बताइए? पहला ही हम बता चुके हैं आप लोग का ऑप्शन, अगर ध्यान दीजिएगा जब मेरा क्लास कीजिएगा ना तो जीके जीएस हम पहला ऑप्शन जो है ना आंसरे वाला बोलते हैं, तो दाब प्रवणता से। वायु का वेग संबंधित है किससे, दाब प्रवणता से। अच्छा एक और बताइए, मानव शरीर में रक्तचाप नियंत्रण, दोनों बता दीजिए, फिर दोनों का हम डिस्कशन बताएँगे ढंग से। देख लीजिए नवासी का आंसर कीजिए, तब तक हम अठासी का बताते हैं कि वायु का वेग जो है दाब प्रवणता से संबंधित है। दाब प्रवणता के कारण चक्रवात एवं प्रतिचक्रवात उत्पन्न होता है। यदि आंतरिक दाब निम्न वाद दाब से हो, ठीक है, तो गति बाहर से अंदर की ओर होता है, ठीक। यदि आंतरिक दाब जो है निम्न दाब से उच्च दाब की ओर हो तो दाब जो है बाहर की ओर होता है, ठीक है। चलिए, मानव शरीर में रक्तचाप नियंत्रण करेगा थायराइड ग्रंथि, अधिवृक्क, थाइमस या पित्तपिंड, बताइए। तो अधिवृक्क। रक्तचाप कौन करता है मानव शरीर में? अधिवृक्क। कोई दिक्कत है? अच्छा आप लोग को बताइए, सबसे छोटी मानव ग्रंथि कौन सी है? सबसे छोटी मानव ग्रंथि कौन सी है? सबसे छोटी मानव ग्रंथि पीयूष है जी। एक पिनियल ग्रंथि होता है, ऑप्शन में पिनियल रहेगा तो पिनियल लगेगा और नहीं रहेगा तो पीयूष लगेगा। कोई दिक्कत किसी को इस बात से होना तो नहीं चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन है क्या, नब्बे नंबर, कंप्यूटर में वायरस संबंधित है धूल कणों से, प्रोग्राम से, हार्डवेयर से या इन सभी से? देखिए कंप्यूटर में भी धूल कण दिखा रहा है, धूल कंप्यूटर से भी रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है गुरु, ठीक है। तो आप लोग को बताना है, बताना है, शर्माना नहीं है। बताइए तो कंप्यूटर में प्रोग्राम होता है वायरस। देखिए सिस्टम लगा हुआ है, सिस्टम में हम देख रहे हैं इसमें वायरस जो अगर आएगा तो प्रोग्राम आएगा, ठीक है। सिस्टम में देख ले रहे हैं कैसा है सब, समझ गए, ठीक है। चलिए, अच्छा कुछ कंप्यूटर वायरस का नाम अगर हम लोग जानना चाहें तो जैसे बोलते हैं crypto locker, I love you, ठीक है, ये है, ये वायरस प्रोग्राम है, ठीक है। तब ये नहीं कि जाके किसी को बोल दीजिएगा कि I love you, हम चाटा मारेंगे खींच के तो कहिए कि तो हम तो कंप्यूटर का वायरस प्रोग्राम बना रहे थे, ऐसा नहीं, ठीक है। हाँ, अभी जितना I love you बोलना है सब एकदम बुके के बोलना है, ठीक है। ऐसा महल बना लो पढ़ाई का कि उन गलियों में इस पढ़ाई के महल में अपना घर बना लो जहाँ किताबों की गलियाँ हों, ठीक है। इतना ही बोलना था, कोई शायरी वायरी नहीं है, आगे बढ़िए। अधातुएं सामान्यतः विद्युत की कुचालक होती है, परंतु ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक है, क्योंकि बताइए तो यह कार्बन का एक प्रतिरूप है, इसमें शिथिलता बद्ध इलेक्ट्रॉन है या क्या है? इसमें शिथिलता बद्ध जो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन है तो सुचालक है, है अधातु। करा के अधातु है, हमें ऐसे सामान्यतः तो विद्युत की कुचालक होती है, लेकिन ग्रेफाइट सुचालक है, क्यों? क्योंकि इसमें शिथिलता बद्ध जो है इलेक्ट्रॉन होते हैं, शिथिलता बद्ध इलेक्ट्रॉन होते हैं। टाइम कितना हो गया? चलिए ठीक हो गया, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जीके जीएस खत्म ही होने वाला है, टेंशन नहीं लीजिए, मैथ रीजनिंग का क्लास अलग से करा दिया जाएगा। अच्छा, कार्बन का अपरूप है भी आप लोग जानते हैं ना, कोई दिक्कत है इसमें? कोई दिक्कत है? जैसे मान लीजिए अगर लिखना चाहें, ठीक, तो जैसे आप लोग को बता देते हैं, ठीक है। चलिए, आप लोग को जानते हैं ना कि रवादार अपरूप है कार्बन का हीरा, ग्रेफाइट, फुलरीन, ग्रिफिन, है ना, ये सब रवादार, और कोयला ये सब जो हो गया वो अरवादार होता है इस टाइप का, ठीक है। ग्रेफाइट का यूज कहाँ कहाँ होता है इस पर भी क्वेश्चन आता है। एक नए ओमन की कीमत, अच्छा ये सब मैथ्स है आपको हो गया। चलिए जी के जी एस, वातावरण में सर्वाधिक प्रचुर गैस कौन सा है वातावरण में बताइए? नाइट्रोजन, कोई दिक्कत है वायुमंडल में? कितना परसेंट है? 78 परसेंट। और ऑक्सीजन कितना है? 21। और का, कार्बन डाइऑक्साइड कितना है बताइए तो? कार्बन डाइऑक्साइड बताइए, कार्बन डाइऑक्साइड बताइए फटाक से एकदम। रसायन नाइट्रोजन का जो रासायनिक संकेत है वो एन है, पता है ना आप लोग को? रासायनिक संकेत जो है एन है, ठीक। और तथा इसका जो है परमाणु संख्या कितना होता है? परमाणु संख्या सात होता है जी, परमाणु संख्या जो होता है सात होता है, सात होता है, पता है आप सबको, ठीक है। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड पूछे थे हम, zero point zero three percent होता है, कोई दिक्कत है? ऑक्सीजन तो बताइए दिए टू पॉइंट वन परसेंट होता है।
सूर्य के वातावरण में सबसे ज़्यादा हाइड्रोजन होगा, ठीक, सूर्य वाला वातावरण में। ये वातावरण की बात, वायुमंडल की बात की गई है, ठीक। सो चलिए सब रीजनिंग मैथ है, बता देंगे रीजनिंग मैथ, टेंशन नहीं लेना है। जैसे कि 105 है, देख लीजिए 105, देखिए रीजनिंग मैथ कैसे सॉल्व करेंगे दिखा देते हैं आप लोगों को, थोड़ा सा छोटा हो जाओ। एक कूट भाषा में देखिए रीजनिंग कैसे है, क्या है रीजनिंग, क्या कह रहा है, देख लेते हैं थोड़ा सा। एगो एक कूट भाषा में कैमल को इतना लिखा जाता है, रैबिट्स को ये लिखा जाता है, तो उसी कूट भाषा में अमेरिका को क्या लिखा जाएगा, ठीक। तो इससे हम लोग पकड़ेंगे कि सी से एक्स में क्या है, ए से पी, जैसे सी के बाद ए कितना है, जैसे सी दो गो है, फिर इसके बाद एक्स पी को लिखा जाता है ऐसे, तो ऐसे जी जो इससे इसका संबंध है, जो इससे इसका संबंध है, वैसे ही इससे इसका होगा, ये, ये ठीक है, इससे इसका संबंध होगा, दो वाला से, तीन वाला से, चार वाला से, तो उसी हिसाब से जैसे वो बढ़ा वही हिसाब से हम लोग यहाँ अमेरिका का लिख के ये चारों में से कोई ऑप्शन होगा, ऐसे करके हम लोग रीजनिंग बनाएंगे, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेना है, ठीक। चलिए, जैसे इस चित्र में कितने त्रिभुज हैं तो गिन करके, गिनने में टाइम लग जाएगा, हम ट्रिक बताएंगे आप लोग को। अब हमको लगता है कि खाली मैथ और रीजनिंग ही रह गया है। हाँ ठीक, अब जो है यहाँ से मैथ और रीजनिंग ही रह गया है, तो बस आप लोग को सिर्फ इतना बताना चाहेंगे कि ये आपका क्लास जीके जीएस का ख़त्म हो जाता है, जिसमें 75 था, जिसमें 50 जीके, 50 जीके, 50 जीके और 25 साइंस, ये पहला सेट था, ठीक, पहला सेट था। अब इसके बाद हम लोग BSSC SET-1 ही बनाएंगे, उसमें मैथ और रीजनिंग बनाएंगे, मैथ और रीजनिंग। सेशन को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अच्छा, क्वेश्चन आया था एक भूमध्य रेखा वाला, कर्क रेखा वाला, मकर रेखा वाला, जिस पर हम बोले थे कि शॉर्ट वीडियो बनाएंगे और आप लोग को ट्रिक के माध्यम से बता देंगे, कभी नहीं भूलिएगा, एकदम गारंटी है मेरा, कभी नहीं भूलिएगा, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए कंटेंट के साथ। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करना है, जितना ज़्यादा परिवार आगे बढ़ेगा the exam portal का, उतना व्यवस्था आप सबके लिए किया जाएगा, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, जय हिंद।